Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो number system का एक सब टॉपिक that is percentage पे होने वाला है, जिस पे मैंने 45 से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कराए हैं। आप जानते हैं मेरा फॉर्मेट, ये मैं PYQ से सेलेक्ट करता हूँ क्वेश्चंस। सो 1995 से 2023 तक का है और परसेंटेज से लगभग आप एक से दो क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपकमिंग एग्जामिनेशन में। और जो मैं टॉपिक वाइज सीरीज़ करा रहा हूँ, आप देख रहे होंगे कि इससे पहले ये छः टॉपिक आप मैंने कवर करा के अपने चैनल पे डाल चुका हूँ। ये परसेंटेज जो है ये सातवां टॉपिक हुआ जो कि ये वीडियो है। इसके अलावा जो टॉपिक्स बचे हुए हैं ये क्लॉक से related, ratio, LCM, HCF, average, age related है और डेटा इंटरप्रिटेशन है, कुछ क्वेश्चन है। इसके अलावा अगर टॉपिक बच जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, उसको भी मैं इस टॉपिक में ऐड कर लूँगा। और आज से मैं ट्राई करूँगा कि एक दिन में दो वीडियो डाले, because prelims अब ज़्यादा दिन नहीं बचा, सात आठ दिन ही बच गए हैं, तो अगर दो दो वीडियो डालूंगा तो ये दो तीन दिन में कंप्लीट हो जाएगा। साथ में मैंने जैसे बोला था कि एक स्ट्रैटेजी वीडियो डालने वाला हूँ, वो भी मैं इन बिटवीन ही डाल दूँगा, ठीक है। और जो न्यू देख रहे हैं मेरे वीडियो को, उनको इस इन्फॉर्मेशन के साथ उन्हें ये भी बता दूं कि ये टॉपिक वाइज वीडियो के अलावा अगर आपको मैराथन सेशन देखना है तो मैंने पूरे CSAT के हर एक टॉपिक पे, हर एक बिग टॉपिक पे मैराथन सेशन लाया है। जिसे पहला पीएनसी पे था जो कि तीन चार घंटे का था, नंबर सिस्टम और Logical reasoning में लगभग ये साढ़े दस घंटे का आपका मैराथन सेशन था, एंड टाइम एंड वर्क पे अप्रॉक्स फोर घंटे का। तो आप या तो मैराथन सेशन देख सकते हैं अगर आपका सब पोर्शन थोड़ा वीक है और एक ओवरऑल देखना चाहते हैं तो टू एक्स पे आप देख सकते हैं। और आपका केवल टॉपिक, कुछ टॉपिक पे आपको अगर, अगर प्रॉब्लम है तो जो मैंने टॉपिक वाइज वीडियो बनाया है और या मैं आगे जो बनाने वाला हूँ वो आप देख सकते हैं और चैनल को क्लोजली फॉलो कर सकते हैं प्रिपरेशन के लिए। और लास्ट में रिक्वेस्ट करता हूँ जो लोग न्यू आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड सभी लोग वीडियो को लाइक कर ले। अब डायरेक्टली बढ़ते हैं आज के टॉपिक पे। आज का टॉपिक है परसेंटेज। अब पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। If P principal become Q in one year, मतलब P principal है ये Q बन जा रहा है वन ईयर में, ठीक है। दो सिनेरियो है। First compounded half yearly with R percent interest. First scenario देखिए कि ईयर क्या है, हाफ ईयर, हाफ ईयरली है और इंटरेस्ट है आर परसेंट। सेकेंड सिनेरियो दिया है P become Q in one year compounded annually, मतलब ईयरली है, वन ईयर मान के चलते हैं, वन ईयरली, और परसेंटेज क्या है, एस परसेंट है, rate, annual rate of interest, ठीक है। Which of the following is correct, मतलब आर और एस में रिलेशन निकालना है। आप एक चीज देखिए कि कंपाउंड इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है कि आपको जो जैसे सौ रुपये आप अगर रखते हैं, अगर ये एनुअली कंपाउंडेड हो रहा है दस परसेंट के इंटरेस्ट से, तो हम क्या करेंगे कि हमारा एक साल में ये एक सौ दस हो गया रहेगा। लेकिन ये अगर सेमी एनुअली मतलब हाफ एनुअली अगर कंपाउंडेड हो रहा है तो सौ रुपया छः महीने में क्या हो जाएगा हमारा, छः महीने में लगभग हमारा अगर सेम अमाउंट रखना है तो अगर पाँच परसेंट रखते हैं इसका तो एक सौ पाँच हो गया रहेगा। फिर अगला छः महीने में हमें सौ पे नहीं एक सौ पाँच पे पाँच परसेंट मिलेगा, मतलब एक सौ पाँच का पाँच परसेंट आप कैलकुलेट कर लीजिए तो लगभग आपका टेन पॉइंट फाइव बाई टू वही फाइव पॉइंट टू फाइव लगभग होगा। तो हमारा टोटल हो जाएगा वन ज़ीरो एक सौ दस पॉइंट टू फाइव। इसका मतलब है कि फाइव परसेंट अगर रख रहे हैं तो हमारा वैल्यू एक सौ दस से ज़्यादा हो जा रहा है। तो एक ये क्लैरिटी आपको हो गया होगा कि अगर हाफ ईयरली और ईयरली रखने पे भी जो हमारा फाइनल जो अमाउंट आ रहा है, क्यू आप जो देख रहे हैं ये सेम आ रहा है। इसका मतलब क्या होगा कि जो आर वाला जो वैल्यू होगा ये कम होगा एस से, because S क्या है कि केवल एक साल ही कंपाउंड हो रहा है, एक बार ही कंपाउंड हो रहा है, और यहाँ पर सेम अमाउंट ऑफ कैपिटल दो बार कंपाउंड हो रहा है। इसका मतलब जो आधा साल में जो कंपाउंड हुआ रहेगा उसका जो कंपाउंड इंटरेस्ट मिलेगा उस पर भी कंपाउंड होगा, तब ये क्यू बना रहा है। लेकिन सेकंड वाला क्या है कि डायरेक्टली क्यू बना दे रहा है, इसका मतलब है आर छोटा होगा तब ऐसा पॉसिबल होगा। तो यहाँ से आप डायरेक्टली पिक कर सकते हैं S is greater than R, जो कि ऑप्शन नंबर सी है। अगर आप फॉर्मूला वाइज जाएंगे तो आपको सिंपल मिल जाएगा, मैं फॉर्मूला नहीं बताना चाह रहा because वो लेंदी हो जाता है। आप सिंपल देख के भी बता सकते हैं कि अगर कोई चीज़ें अगर हाफ ईयरली है आर परसेंट से और ईयरली है आपका एस परसेंट से, तो आप कौन सा बड़ा होगा? तो बट ऑब्वियस है कि आपको एस बड़ा होगा, आर छोटा होगा, क्योंकि वो दो बार कंपाउंड हो रहा है, उसको दो बार कंपाउंड करना पड़ रहा है तब सेम अमाउंट पहुंच रहा, और एक जो है वो एक ही बार कंपाउंड करके सेम अमाउंट पहुंच जा रहा है, तो पक्का है जो दो बार कर रहा है वो छोटा होगा। सो वैसा ऐसा क्वेश्चन एक बार और मैंने कराया था। सो ये क्लियर है आप लोगों को। मैं इस लेक्चर में मैं नया नया कंसेप्ट यूज़ कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को अलग अलग अप्रोच पता चले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है two candidate X and Y. जब ऐसा बड़ा क्वेश्चन दिखे तो सिंपल आप उसको लिखते जाइए। Two candidate X and Y contested in election, eighty percent voter cast their vote and there are there were no invalid votes, ठीक है। There were no NOTA, मतलब none of the above option, मतलब वोट जो देगा वो कैंडिडेट को ही देगा। X got fifty six percent of the casted vote, मतलब एक्स जो है कास्ट वोट कितना गया है, eighty percent of the voter, मान के चलिए हंड्रेड वोटर है, ठीक है, हंड्रेड वोटर में एट्टी परसेंट वोटर कास्ट किए हैं वोट को, ठीक है। तो मान के चलो कि एक्स वोटर ही है, हंड्रेड नहीं मानते because यहाँ परसेंटेज में आगे हमें नंबर ही निकालना है, तो एक्स वोटर है, तो एक्स में एट्टी परसेंट वोटर वोट कास्ट किए हैं, मतलब एक्स इंटू एट्टी बाई हंड्रेड, इतने number of voter vote cast किए हैं। इसमें छप्पन परसेंट वोट मिला है, X got fifty six percent of the vote cast, तो एक्स को कितना मिला है, इसका छप्पन परसेंट। तो एक्स लास्ट में सिंप्लीफाई करेंगे, मैं वैसे लिखते जाता हूँ, एट्टी बाई हंड्रेड इसका छप्पन परसेंट मतलब फिफ्टी सिक्स बाई हंड्रेड, ये एक्स को वोट मिला है।
And X won by 1440 vote, और एक्स 1440 वोट से जीत जाता है, मतलब वाई जो कैंडिडेट है तो एक्स का वोट जो है वो वाई के वोट से वाई प्लस 1440 वोट ज़्यादा है। ये इक्वेशन बन गया हमारा, ये क्लियर है। एक्स को तो ये एक वोट मिला, ये एक इक्वेशन है। दूसरा है कि एक्स जीत गया 1440 वोट से, मतलब वाई को जितना वोट मिला होगा 1440 वोट उसको मिला होगा, और वाई को वोट कितना मिला हमें पता है, because x को जब 56% वोट मिला है टोटल कास्ट वोट का, तो टोटल सौ, सौ परसेंट अगर वोट मान लेते हैं, क्योंकि हमेशा हम 100 के रेफरेंस में लेते हैं, तो 56% टोटल कास्ट वोट का एक्स को मिला है, तो 100 माइनस छप्पन that is 44% Y को मिला होगा। तो यहाँ पर इक्वेशन बस फिट करते हैं, एक्स वाला ये वाला इक्वेशन पुट कर देते हैं, ये कैपिटल एक्स है, ध्यान रखिएगा, ये स्मॉल एक्स है। तो x into eighty divided by hundred into fifty six divided by hundred, Y को 44% मिला होगा, होगा टोटल कास्ट वोट का, टोटल कास्ट वोट ये है एटी एक्स बाई हंड्रेड है, तो eighty x by hundred total cast vote का 44% वाई को मिला, प्लस 1440। ये एक इक्वेशन की तरह हो गया। अब सिंपल सा इक्वेशन हमें सॉल्व करना है और आंसर निकालना है, एक्स का वैल्यू बस निकाल देना है हमें। तो अब देखिए इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो ये 100 100 अगर हम काट देते हैं तो यहाँ पर ten to the power four आ जाएगा। अब आगे सॉल्व करते हैं, और अगर हम 0 0 भी काटना चाहें तो यहाँ ध्यान देखिए डायरेक्टली हम काट ही रहे, ये 0 ये 0 ये 0, ये काट सकते हैं कॉमन लेके। अब आगे देखें क्या बचा, छप्पन इंटू एट, आठ चक अड़तालीस, चार कैरी और आठ पाँच चालीस चार चौवालीस, मतलब ये फोर फोर्टी एट एक्स, इधर क्या हो गया चौवालीस इंटू एट बत्तीस, तीन कैरी बत्तीस तीन पैंतीस, ये x plus one forty four into ten to the power four, ठीक है। अब ये इधर जाएगा तो तीन सौ बावन माइनस हो जाएगा, चार सौ अड़तालीस माइनस तीन सौ बावन ये हो जाएगा छः और ये हो जाएगा नाइन, नाइन्टी सिक्स हो गया, ठीक है। ये 52 इधर है और इधर, अ, 50, अ, शायद मैंने थोड़ा गलत कर दिया, ये 6 है, अ, ये 6 हुआ एंड 44 में से 35 गया, 5 9, नहीं सही है, एग्जैक्टली सही है। और 144 into ten to the power four, X का वैल्यू क्या हो गया 144 into ten to the power four by ninety six. अब 96, अब ये इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा एक्स का वैल्यू, और एक्स क्या है हमारा, और पूछा क्या है हमें, पूछा है what is the total vote, total number of voters in the voter list. इसका मतलब है एक्स का जो वैल्यू आया है, एक्स हमने क्या माना था, टोटल नंबर ऑफ वोटर्स ही है, तो एक्स का वैल्यू निकालना है, सिंपल इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमारा 12 से चल जाएगा, ये आठ बार में और ये बारह नौ बारह बार में चला जाएगा, फिर ये दो बार में जाएगा, ये तीन बार में जाएगा। और यहाँ अगर टेन टू पावर फोर है तो इसको हम ऐसे लिख लेते हैं, एक टेन रखते हैं और टेन टू पावर थ्री रखते हैं, टू और ये फाइव हो गया, मतलब ये पंद्रह आ गया, पंद्रह इंटू तीन जीरो एक दो तीन, ठीक है, ये पंद्रह हज़ार आ गया। आप कैलकुलेट कीजिएगा, मैं थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ और मैं अपने तरीके से भी कर रहा हूँ, बस मेरा मकसद है कि आपको ये ये इक्वेशन समझ में आना चाहिए। कैलकुलेशन तो आप कर ही लेंगे। सो फाइनल आंसर हमारा क्या आ रहा, पंद्रह हज़ार एक्स का वैल्यू आ रहा। और एक्स ही हम लोगों ने यहाँ पर देखिए एक्स ही माना था टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट, इसीलिए अस्सी परसेंट लिया था कि अस्सी परसेंट ने वोट दिया है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, इसका आंसर हो गया ए पंद्रह हज़ार। ये क्लियर हो गया आपको, बस इक्वेशन सॉल्व है, ज़्यादा नहीं है, बस कॉम्प्लेक्स किया है क्वेश्चन देके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। Question is when 70% of a number x is added to the another number y, the sum become 165% of the y. So simple equation लिखते जाएंगे। अगर 70% y में अगर 70% ऑफ x मतलब 70x by 100 ऐड किया जा रहा है तो 165% ऑफ y हो जा रहा है, 165 बाई 100। ये पहला इक्वेशन है। सेकंड इक्वेशन क्या बोल रहा, when 60% of the x is added to another number z, मतलब z में 60% ऑफ x ऐड किया गया, मतलब 60x by 100 ऐड किया गया, then sum become 165% of z, z by 100। ये दो इक्वेशन है और हमें रिलेशन इस्टेब्लिश करना है x y z में क्या है। सो, पहला इक्वेशन को अगर हम सॉल्व करते हैं तो देखिए यहाँ 100 इधर चला जाएगा तो ये 100y हो गया। सो, अगर हम लिखते हैं ये 100y plus 70x is equal to 165y। So यहाँ से हमारा क्या आ जा रहा है, 70x is equal to 65y। ये पहला इक्वेशन का आ गया। दूसरा इक्वेशन सेम तरीका से करेंगे, 100 यहाँ जाएगा, 100 जेड हो गया यहाँ पर और ये 165 जेड है तो माइनस कर देंगे तो 65 जेड हो जाएगा, मतलब 60x is equal to 65z। ये आप कैलकुलेट करेगा तो ये आएगा। अब यहाँ से x और y में क्या निकाल सकते हैं, यहाँ देख रहे हैं 70x is equal to 65y है, तो इसमें से आप सिंपल आपको पता चल रहा है कि y का वैल्यू ज़्यादा है x से, क्योंकि तभी y का वैल्यू x से ज़्यादा क्यों है, because y 65 से ही मल्टीप्लाई हो रहा है, लेकिन x को 70 से मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है दोनों को बराबर होने के लिए, मतलब y को कम संख्या चाहिए मल्टीप्लाई होने के लिए और x को ज़्यादा चाहिए, मतलब y बड़ा है। वैसे ही x को यहाँ कम चाहिए और z को ज़्यादा चाहिए, मतलब जिसको कम चाहिए वो बड़ा होता है, x is greater than z, ठीक है। अब दोनों इक्वेशन को अगर इक्वेट कर देंगे तो यहाँ से क्या पता चल रहा है कि y is greater than x है, तो अगर ये इक्वेशन को सेम यहाँ फिट कर दिए सो ये हमारा रिलेशन बन गया। अब चेक कर लेंगे ये रिलेशन कहाँ है, y is greater than x is greater than z। So ये हमें दिख रहा है ऑप्शन नंबर ए में, y is greater than x greater than z। So simple दो इक्वेशन था और हमें इक्वेट करके आंसर निकालना था। ये सिंपल क्वेश्चन है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है, the increase in the price of a certain item was 25%। जब भी ऐसा परसेंटेज क्वेश्चन आए ना तो आप सिंपल 100 लेके चलिए। पहला इनिशियल प्राइस 100 ले लिया, the increase in the price of certain item was 25%, मतलब 100 का 25% बढ़ गया, मतलब 125 हो गया price. Then the price was decrease by 20%, so 125 का 20% कितना होता है, 125 का 20% 25 होता है। नाउ इसमें 25 डिक्रीज हो गया, मतलब अब 100 हो गया। फिर then again increase by 10%, so 100 का अगेन 10% बढ़ गया, मतलब 110 हो गया। तो क्वेश्चन पूछा what is the resultant increase in the price, तो इनिशियल 100 था, अभी 110 है, मतलब 10% का इंक्रीज हुआ है, तो रिजल्टेंट इंक्रीज 10% बी। ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बी आंसर हो गया। अब नेक्स्ट चलते हैं। Question is P scored 40 marks less than 40 marks more than Q in the examination. So suppose P ने X marks score किया है, ठीक है, एंड बोला गया है कि P score 40 marks more than Q in the examination, तो X छोड़ देते हैं, डायरेक्टली P को हम लोग रख देते हैं Q plus 40, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, if Q scored 10% less marks than P, so Q is equal to 10% less than P, मतलब P का 10% लेस मतलब P का 90% बाई 100, ये लिख सकते हैं कि 10% मार्क्स लेस देन P, या तो आप P minus इसका 10% जो कीजिएगा 100, सो इसको सॉल्व कीजिएगा तो 100p minus 10p by 100 that is equal to 90p by 100। इसी को मैंने डायरेक्टली लिख दिया 90p by 100, तो ये समझ में आ गया। Then how much did Q score, तो हमें निकालना है Q कितना स्कोर किया होगा। दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, सिंपल सा क्वेश्चन है। सो पहले इसको सॉल्व इक्वेट कर लेते हैं। ये हमारा ten Q is equal to nine P हो गया, तो हमारा यहाँ पर हम लोग को Q निकालना है, तो यहाँ P is equal to ten by nine Q लिख सकते हैं, ठीक है। और ये वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे, P का वैल्यू ये वाला इक्वेशन में पुट कर देंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा ten by nine Q is equal to Q plus forty. इसे सॉल्व करेंगे तो ten Q is equal to nine Q plus three sixty, Q is equal to three sixty, मतलब Q का मार्क्स कितना आया है 360। ऑप्शन देखेंगे कहाँ है 360, 360 is option number A. तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। सिंपल सा इक्वेशन था, दो इक्वेशन लिखना था और उसको इक्वेशन से सॉल्व कर देना था, ठीक है।
क्वेश्चन देखिए, ये, ये सब क्वेश्चन को सिंपल आप इजीली वे में बनाइएगा। If the price of an article is decrease by 100, मैंने बताया है जब भी परसेंटेज वाला क्वेश्चन है तो आप 100 को एक बेस प्राइस मान के चलिए, ठीक है। 100 बेस प्राइस है, ओरिजिनल प्राइस है। आर्टिकल का 20% से दाम घट गया, मतलब अब आर्टिकल का प्राइस 80 रुपया हो गया है, ठीक है, 20% घट गया। Then now the new price is increase by 25%। अब 80 का 25% कितना होगा, साइड में आप निकाल सकते हैं, 80 का 25 बाई 100 मतलब 4 20, तो अब 20% इंक्रीज हो गया, मतलब अब 80 प्लस 20 100 हो गया है, ठीक है। Then what is the net change in the price, पहले 100 था और पूरा पूरी कैलकुलेशन करने के बाद भी 100 हुआ, मतलब नेट चेंज हमारा कितना हो गया, 0% का। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। इससे आसान क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा बनाने, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। Question is a student appeared in 6 paper, the maximum marks are the same for each paper. Maximum marks मान लेते हैं 100 है और टोटल पेपर का मार्क्स कितना हो गया 600, ठीक है, 6 पेपर है। His marks in the paper are in the ratio in the proportion of this, मतलब 5 6 7 8 9 10, इस प्रोपोर्शन में उसका मार्क्स आया हुआ है। ओवरऑल ही स्कोर्ड 60%, तो 600 का टोटल पेपर है, सो ओवरऑल 60%, 600 का 60% 360 मार्क्स उसका आया है 600 में। In how many paper did he score less than 60% marks, मतलब 100 हम लोगों ने माना है, ये 100 माना है कि ईच पेपर का मार्क्स है, तो हमें बस इतना कैलकुलेट करना है कि कौन-कौन से पेपर में उसका मार्क्स 60 से कम आया है। तो सिंपल पहले रेशियो का टोटल सम देख लेते क्या होता है। तो 9 10 9 19, 19 और 8 27, 19 8 27, 27 और 7 34, 6 40, 5 45, मतलब रेशियो का सम 45 आ रहा है और हमारा मार्क्स 360 है और 360 को हम लोग सिंपल 45 से डिवाइड मार देंगे, 45 1 यूनिट के लिए, तो 45 15 से जाएगा, 15 दूनी 30, 15 चौके 60 और ये 3 और ये 8, मतलब 1 यूनिट का वैल्यू 8 आ गया। तो अब हम लोग मार्क्स कैलकुलेट कर लेंगे। 1 यूनिट का वैल्यू 8 है तो 5 यूनिट का वैल्यू 8 5 40, नेक्स्ट 6 यूनिट का आठ छः अड़तालीस, मतलब ये मार्क्स है हमारा आठ सते छप्पन, आठ आठ चौंसठ, नौ आठ बहत्तर और दस व अस्सी, ठीक है, ये मार्क्स मिल गया हमें। ये सबको ऐड करेंगे तो 360 हो जाएगा, ठीक है। अब हमें पूछा गया है कि कितने सब्जेक्ट में 60% से कम मार्क्स है, मतलब 100 हम लोगों ने टोटल मार्क्स माना है पर सब्जेक्ट का, सो कितने सब्जेक्ट में 60 से कम मार्क्स है, तो 40, 48 और 56, मतलब 3 सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसका मार्क्स 60% से कम है। सो ऑप्शन हो जाएगा बी थ्री। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, हमें बस रेशियो को ऐड करके जितना मार्क्स से डिवाइड करके एक यूनिट का वैल्यू निकालना है और पर यूनिट से हम लोग वैल्यू निकाल लेंगे कि कितना मार्क्स आया है पर सब्जेक्ट में। So answer is three B. Easy question था। नेक्स्ट देखिए, a shop owner offer a following discount option on a article to a customer. पहला डिस्काउंट देखिए, Successive discount of 10% and 20% and then pay a service tax of 10%। ठीक है, सपोज मान के चलिए 100 रुपीज़ का प्रोडक्ट है, हम तीनों कंडीशन लेते हैं। सबसे पहले successive discount of 10% and 20%, so 100 का 10% डिस्काउंट मिल गया, मतलब 90 हो गया हमारा प्राइस। उसके बाद 20% 90 पे मिल गया, ठीक है, 90 पे 20% मिल गया, मतलब और हमारा 18 घट गया, तो 90 माइनस 18 72 हो गया। And then pay the service tax of 10%। तो आपको पता है कि सर्विस टैक्स किस पे पे करना होता है, सर्विस टैक्स हमारा टोटल अमाउंट पे पे करना होता है। That means service tax हमें ये 100 पे पे करना होगा, डिस्काउंटेड अमाउंट पे पे नहीं करना होता। तो 100 का 10% मतलब 10 और घट जाएगा, ठीक है। Then pay the service tax of 10, मतलब 10 और बढ़ जाएगा, क्योंकि सर्विस टैक्स हमें 100 पे पे करना है, ना कि डिस्काउंटेड अमाउंट पे। सो ये वैल्यू 82 हो गया। अब सेकंड सिनेरियो देखें, सेकंड क्या बोल रहा, सेकंड में सक्सेसिव डिस्काउंट ऑफ 20%। सो सबसे पहले 100 का 20% डिस्काउंट होकर हमारा 80 हो गया, देन 10% का डिस्काउंट, 80 का 10% मतलब minus eight, seventy two, and then pay service tax of 10%। So 100 का 10% सर्विस टैक्स 10, तो इसका भी प्राइस अल्टीमेटली 82 पे करना पड़ा। अब third equation, pay the service tax of 10% first, मतलब सबसे पहले 100 का 10% 10 पे कर देना है, plus then successive discount of 20 and 10%। So 100 का 20% डिस्काउंट फिर क्या होगा 80, और उसके बाद फिर उसका 10% डिस्काउंट फिर है, मतलब 10% 80 का 8, that is 72। तो मेन 72 प्लस 10 that is 82। सो तीनों केस में हमारा वैल्यू क्या आ रहा 82, 82, 82। बिकॉज यहाँ एक बस कैच पॉइंट है कि सर्विस टैक्स जो लगता है वो ओरिजिनल अमाउंट पे लगता है, ना कि डिस्काउंटेड अमाउंट पे। सो अब क्वेश्चन हमारा देख लेते हैं, क्वेश्चन क्या क्या ऑप्शन है। A is the best option, B is the best option, 3 is the best option. All options are equally good for the customer, because her option में कस्टमर को बयासी रुपये पे करना पड़ रहा है, इस कारण से ऑल ऑप्शन सही होगा और ऑप्शन हमारा डी आंसर होगा। ये क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in adult population of a city 40% man 30% women are married. ठीक है, 40% men and 30% women are married. What is the percentage of married adult population if no man marries more than one woman and no woman marries more than one man and there is no widows and no widowers? इसका मतलब है कि सिंपल दे दिया गया है कि एक मैन एक से मैरी करेगा, वन वन मैरी है, एक का है, एक हस्बैंड, एक हस्बैंड और एक वाइफ है, और कोई किसी का हस्बैंड नहीं मरा है, किसी का वाइफ नहीं मरा है। और क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि what is the percentage of married adult population. तो मैरिड एडल्ट पॉपुलेशन का परसेंटेज कितना होगा। मान के चलते हैं कि हम 100 ले लेते हैं टोटल नंबर ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है। टोटल पॉपुलेशन अगर 100 लेते हैं तो 100 में हम देख रहे हैं 40% मैरिड पीपल है, तो 40 मेन मैरिड होंगे और 30% यहाँ यहाँ 100 नहीं ले सकते, मैं बताऊंगा क्यों नहीं ले सकते, कि 40% मैरिड है, 30% ऑफ मेल अनमैरिड है। तो मेल को मान के चलते एक्स है और फीमेल को मान के चलते वाई है, तो हम देख सकते हैं टोटल मेल एक्स है और टोटल फीमेल वाई है, ये हम लोग मान लिए। अब एक्स का 40%, x into forty by hundred, ये टोटल मैरिड मेल है, that is equal to Y का थर्टी बाई हंड्रेड, ये मैरिड फीमेल है, because जितना मेल होगा उतना फीमेल होगा। अब इन दोनों को इक्वेट करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, four x is equal to three Y. So इससे हमारा क्या आ जा रहा है, X by Y is equal to three by four. और हमें निकालना क्या है, what is the percentage of married adult population. तो मैरिड एडल्ट पॉपुलेशन का परसेंटेज कितना होगा, तो मैरिड एडल्ट पॉपुलेशन का परसेंटेज क्या होगा, ये टोटल मैरिड पॉपुलेशन कितना है, forty x by hundred plus thirty y by hundred, ये टोटल मैरिड पीपुल है और टोटल पीपुल कितना है, एक्स प्लस वाई। सो ये हमें कैलकुलेट करना है, ये क्लियर है। सो इसको अब सिंपल मैं सॉल्व कर रहा हूँ। सो ये ऊपर हो जाएगा forty x plus thirty y, नीचे हो जाएगा हंड्रेड कॉमन हो जाएगा एक्स प्लस वाई, ठीक है, ये हमारा हो गया। और अब हम क्या करेंगे, सिंपल क्या करेंगे, पूरे इक्वेशन को वाई से डिवाइड मार देंगे। तो वाई से डिवाइड करेंगे तो forty x by y plus thirty divided by दोनों तरफ, ऊपर में भी वाई से डिवाइड नीचे भी वाई से divide, hundred x by y plus one, ये आप एग्रीड है। और हमें एक्स बाई वाई का फॉर वैल्यू हमें यहाँ से पता है थ्री बाई फोर, ठीक है। अब एक्स बाई वाई का value three by four put कर देंगे, forty into three by four plus thirty divided by hundred into three by four plus one, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, ये चार ये दस कट गया, मतलब ये तीस हो गया, तीस तीस साठ, साठ डिवाइडेड बाई ये कितना हो गया, चार इधर सात, मतलब हंड्रेड इंटू सात बटा चार, ये चार ये पच्चीस से कट गया, इसका मतलब है हमारा साठ बटा पच्चीस इंटू सात कितना होता है, एक सौ, या पच्चीस इंटू सात को यहीं यहीं से काट देते हैं, ये पाँच बार में ये बारह बार में, तो हमारा बारह बटा पैंतीस आ गया, ठीक है। अब चेक करते हैं, हमें पूछा है, यही क्वेश्चन पूछा है बारह बटा पैंतीस, हमें रेशियो में पूछा है, परसेंटेज में, मतलब इसको इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा। सो हंड्रेड होगा, ये सात हो गया और ये हमारा ट्वेंटी हो गया, तो ये हमारा बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस बटा सात। और इसको अगर हम लोग फ्रैक्शन में अगर ले लेते हैं तो दो सौ चालीस, सात सात तिया इक्कीस और इक्कीस तीन जीरो, सात चौके अट्ठाईस, सॉरी, अ, तीन जीरो अट्ठाईस हुआ और दो बटा सात, मतलब चौंतीस दो बटा सात परसेंट। ये ऑप्शन में चेक कर लेंगे कहाँ पर है, चौंतीस दो बटा सात परसेंट, जो कि ऑप्शन नंबर सी है। ठीक है, ये थोड़ा सा लेंदी कैलकुलेशन चला गया है, क्वेश्चंस एकदम आसान है, क्वेश्चन सिंपल हमारा पूछा गया है। मैं फिर से एक बार समझा देता हूँ ये क्वेश्चन कि हम मान लेंगे कि एक्स जो पॉपुलेशन है, एक्स टोटल मेल है, वाई टोटल फीमेल है। तो हम लोग यहाँ से क्या निकाल लिए कि टोटल मैरिड मेल जितना होगा उतना मैरिड फीमेल होगा। इससे हम लोग ने ए एक्स वाई का इक्वेशन निकाल लिया और हमें आंसर क्या चाहिए था कि fraction of the percentage of women adult population, मतलब जितना marriage divided by total population. So ये जो पॉपुलेशन है ये मैरिड है और ये जो पॉपुलेशन है ये टोटल पॉपुलेशन है, इंटू हंड्रेड यही करना चाहिए था, बट मैंने पूरा कैलकुलेशन करने के बाद लास्ट में यहाँ इंटू हंड्रेड किया है, आप ध्यान दे दीजिएगा। तो ठीक है, बस इसी इक्वेशन को मैंने सॉल्व किया है, आप भी सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा thirty four is to two by seven. So ये सिंपल सा क्वेश्चन था, बस कैलकुलेशन पार्ट थोड़ा सा लंबा था तो जिसलिए ये थोड़ा सा लंबा खींच गया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। क्वेश्चन पूछा है as a result of 25% hike in the price of rice per KG, suppose initial price P था, अब, अब, अब प्राइस क्या हो गया, 25% हाइक हो गया, तो अब P प्लस P का 25% बढ़ गया, सो प्राइस हो गया 125 P बाई हंड्रेड। ये न्यू प्राइस है, ये प्रीवियस प्राइस है। A person is able to purchase 6 KG less rice for 1200। So पहले अगर x kg खरीदता था तो अब x माइनस सिक्स के जी खरीद रहा है तो 1200 रुपये में। सो सिंपल दो इक्वेशन बन जाएगा, पहले P था प्राइस और x, सॉरी P प्राइस था और x kg खरीदता था, तो प्राइस इंटू आप quantity that is equal to 1200। और अब क्या हो गया, प्राइस कितना हो गया 125 P बाई हंड्रेड और क्वांटिटी कितना हो गया x माइनस सिक्स, अभी भी उसको 1200 रुपये लग रहा। अब दो इक्वेशन है और हमें निकालना क्या है, what is the original price, मतलब P का वैल्यू निकालना है। ठीक है, अब ये दो इक्वेशन को सिंपल हम सॉल्व कर रहे हैं। यहाँ से अगर हम P का वैल्यू निकालना है तो x को सब्सटीट्यूट कर देंगे, x को लिख देंगे वन बारह सौ बटा P और यहाँ पर x सब्सटीट्यूट कर देंगे, ये हो जाएगा 5, ये 4, तो फाइव पी बाई फोर और x के जगह पे बारह सौ by P minus six is equal to बारह सौ यहाँ आ गया। ठीक है, अब ये 4 यहाँ पर हम लेते जा रहे हैं और ये 5 को हम इस तरफ लेके जा रहे हैं और इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, p इंटू बारह सौ minus six P divided by P. ठीक है, सो ये p p कैंसिल हो गया एंड दिस विल बी पाँच दूनी दस और पाँच चौके बीस और जीरो, तो ये हमारा आ गया जीरो सिक्स एक कैरी आठ एक नौ, नौ सौ साठ, ठीक है। अब इसको इक्वेट कर लेंगे तो हमारा बारह सौ माइनस नौ सौ साठ is equal to six P, तो पी इज इक्वल टू दो सौ चालीस बाई सिक्स, that means छः चौके चौबीस, चालीस। पी का वैल्यू क्या आ जा रहा है हमारे यहाँ से फोर्टी आ जा रहा है। बस सिंपल ये दो दोनों इक्वेशन को मैंने सॉल्व किया है, तो पी का वैल्यू फोर्टी जो कि हमारा ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। सो ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, बस इक्वेशन वाला क्वेश्चन था, हम लोगों ने निकाल लिया। अब next question, a person bought a car and sold it for three lakh. If he incurred a loss of twenty percent then how much did he spend to buy a car? So simple question है कि एक्स में मान के चलिए बाई किया है और तीन लाख में सोल्ड किया और वो बीस परसेंट का लॉस झेला है। इसका मतलब बीस परसेंट का लॉस झेला है, मतलब वो कार अस्सी परसेंट के जितने प्राइस में खरीदा होगा उसके अस्सी परसेंट पे बेचा होगा। तो एक्स प्राइस पे खरीदा है, इसका अस्सी परसेंट पे उस कार को बेचा है, मतलब अस्सी परसेंट एटी बाई हंड्रेड, और इसका प्राइस कितना हो गया तीन लाख, ठीक है, पाँच जीरो हो गया। अब एक्स हम निकाल लेंगे, एक्स कितना हो जाएगा, so this will be four and this will be five, तो x is equal to fifteen, ये पाँच zero, fifteen into ten to power five, दो जीरो रख लेते हैं, ten to power three divided by four, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। सो बस मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ट्वेंटी फाइव इंटू फिफ्टीन पच्चीस, दो कैरी और दस पंद्रह सत्रह, एक कैरी दो एक तीन, मतलब ये हमारा वैल्यू आ रहा three seven five into ten to the power three, ये एक्स का वैल्यू आ रहा है। और पूछा क्या है कि how much did he spend to buy a car, मतलब एक्स हम लोगों ने माना था एक्स रुपीज़ में ही वो कार को बाई किया था, तो आंसर क्या है three three seven five ten to the power three, मतलब थ्री सेवन फाइव एक दो तीन जीरो, जो कि ऑप्शन नंबर डी दिख रहा है आपको। सो ये ये तो one of the simplest question है, इसमें आपको डाउट नहीं होना चाहिए। सिंपल सा क्वेश्चन बोला है, खरीदा है बीस परसेंट पे लॉस है, मतलब अस्सी परसेंट पे वो बेचा होगा। Next question, Rakesh had money to buy eight mobile handset on a specific company, but the retailer offered very good discount on a particular handset. Rakesh would buy ten mobile handset with the same amount he had. What is the discount the retailer offer? मतलब राकेश पहले एट मोबाइल लेता था, एट मोबाइल के पास लेने का खरीदने का पैसा था, तो सपोज मोबाइल का प्राइस पी था, तो eight into P is equal to Rakesh के पास सपोज रुपीज़ का साइन दे देते हैं, इतना रुपीज़ है। नेक्स्ट क्या हुआ, राकेश अब जब डिस्काउंट के बाद अब राकेश दस मोबाइल खरीद पाएगा, तो हम मान के चलते हैं कि यहाँ एट था ना, सॉरी यहाँ पर एक चीज़ इक्वेशन पी है तो यहाँ एट पी हो जाएगा, eight into price of one handset, and Rakesh could buy ten mobile. अब दस बाई कर पाएगा डिस्काउंटेड प्राइस पे, मतलब पी पे सपोज एक्स परसेंट डिस्काउंट दिया गया है, तो P into X mine X by hundred, ठीक है, that is equal to same rupees, जितना रुपये राकेश के पास है। अब क्या करेंगे, ये दो इक्वेशन है, दोनों इक्वेशन को इक्वेट कर देंगे, और x हमारा क्या है, इतना परसेंट डिस्काउंट दिया गया है, तो पहला है एट पी, दूसरा इक्वेशन को इसको लिखेंगे तो क्या लिख सकते हैं टेन पी, अंदर वाले को ही सॉल्व कर लेते हैं या आप ऐसे ही कर लीजिए, ten P minus ten P X divided by hundred. So यहाँ आप देख रहे हैं जो पी है वो कॉमन है, कट जाएगा तीनों में, बच क्या गया हमारा eight is equal to ten minus ये टेन टेन कट गया x by ten. So simple इसको सॉल्व करना है, ये इसको इधर भेज देंगे, एट को इधर भेज देंगे, तो x by ten is equal to two, x is equal to twenty. और हम लोग x लिए क्या थे, कितना परसेंट उसको डिस्काउंट मिलेगा। सो x twenty आया, मतलब ट्वेंटी परसेंट राकेश को डिस्काउंट मिला होगा। सो that पहले जो आठ रुपया आठ परचेज कर पाता था अब दस परचेज कर पाएगा, तो बी हमारा आंसर हो जाएगा। ये सिंपल परसेंटेज का क्वेश्चन है। काफ़ी सारा रिक्वेस्ट आता है कि परसेंटेज पे बनाने, सो ऐसे आप डील कर सकते हैं। ये वाला इक्वेशन आपको अगर लिखने आ गया तो परसेंटेज का क्वेश्चन मांगा नहीं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एक बार मैं और फिर बता देता हूँ, जो डिस्काउंट दिया गया है, पहले पी प्राइस था माइनस कितने परसेंट का डिस्काउंट दिया गया है, तो डिस्काउंट का परसेंटेज माइनस कर लेते हैं। सपोज एक्स परसेंट डिस्काउंट दिया गया है तो पी का एक्स परसेंट मतलब P into X by hundred. So यही चीज़ मैंने लिखा है, ठीक है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, in an examination A score twenty marks more than B, मतलब A is equal to B का जो मार्क्स है उससे बीस ज़्यादा, ठीक है। If B score five percent marks less than A, so B जो है five percent less marks than A, so हम ये बोल सकते हैं कि B का जो मार्क्स है ए के मार्क्स से पाँच परसेंट कम है। मतलब अगर ए का मार्क्स हंड्रेड है तो पाँच परसेंट मतलब नाइन्टी फाइव होगा, तो हम लिख सकते हैं कि ए का नाइन्टी फाइव परसेंट मार्क्स बी लाया होगा। ये आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर पाँच परसेंट बी का मार्क्स कम है तो बी का मार्क्स ए के नाइन्टी फाइव परसेंट के बराबर होगा। तो अब हमारे पास दो इक्वेशन आ गया और पूछा गया है how much B score. दो इक्वेशन है, हमें बी का वैल्यू निकालना है। सो, यहाँ से ए का वैल्यू बी प्लस ट्वेंटी है, तो इसमें बस हम बी प्लस ट्वेंटी पुट कर देते हैं ए के जगह पर, B plus twenty into ninety five by hundred. So this will be nineteen, this will be twenty. बस इक्वेशन सॉल्व कर रहा हूँ। सो ट्वेंटी बी, ये ये वाला पार्ट बी है यहाँ। So twenty B is equal to nineteen B plus twenty into nineteen. So ये इधर जाएगा, बी is equal to उन्नीस दूनी अड़तीस, तीन सौ अस्सी, मतलब बी का वैल्यू क्या आ गया यहाँ पर तीन सौ अस्सी। सिंपल दो इक्वेशन था, हम लोगों ने सॉल्व करके आंसर ला दिया, ये ज़्यादा टफ नहीं है। अब next question is all members of a club went to Mumbai and stay in a hotel. On the first day eighty percent went to shopping and fifty percent for sightseeing, whereas ten percent took rest in the hotel. अगर दस परसेंट रेस्ट लिया है, इसका मतलब है नाइन्टी परसेंट घूमने गए हैं, ये क्लियर हो गया। और घूमने का इवेंट क्या क्या है, एक शॉपिंग है सेकंड साइट सीइंग है, double S for sightseeing, ठीक है। इस 90% में से ये होगा। तो हम लोग ऐसा कुछ लिख सकते हैं कि शॉपिंग यूनियन जो फॉर्मूला होता है साइट सीइंग, जो हम लोग एन इस लिखते हैं, इसको हम लोग परसेंटेज में ही रहने देते हैं 90। जहाँ भी मैं 90 लिखूंगा आप परसेंटेज समझिएगा, जो भी नंबर है वो परसेंटेज में है। So N of shopping union sightseeing is equal to 90 और 80% वेंट फॉर शॉपिंग, मतलब N of shopping is equal to 80 और 50% साइट सीइंग, मतलब साइट सीइंग का कितना हो गया 50। और हमें पूछा क्या गया है, अब कंक्लूजन देखते हैं क्या क्या है। पहला, 40% member went for shopping as well as sightseeing. हम मतलब निकालना क्या है, N of shopping plus sightseeing, मतलब इन दोनों का कॉमन लेते हैं, आपको पता है इंटरसेक्शन पॉइंट लेते हैं, ये वाला पॉइंट लेते हैं, और आपको फार्मूला पता है क्या होता है, N S H intersection double S is equal to N of S H plus N of double S minus N of S H union double S. ये सिंपल सा सेट थ्योरी का क्वेश्चन है, सेट थ्योरी का इक्वेशन है। अब एन एस एच पुट कर लेते, क्या है 80 प्लस 50 माइनस 90, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूँ एन फॉर नंबर होता है, बट हम लोग परसेंटेज सेक पे ले रहे हैं, तो ये चलेगा यहाँ पर 8 5 13, 13 माइनस 9 40, मतलब 40% इज बोथ, मतलब शॉपिंग और साइट सीइंग दोनों कर रहे हैं 40% मेंबर, मतलब पहला इक्वेशन इसका सही हो गया। सेकंड क्या बोला है, 20% member went for only shopping. So shopping के देख रहे हैं, शॉपिंग 80% है और उसमें 40% दोनों कर रहे हैं, तो ओनली शॉपिंग क्या होगा 80 माइनस 40, क्योंकि 40% तो दोनों कर रहे हैं और 80 टोटल शॉपिंग है, that is 40%, मतलब 40% ऐसे होंगे जो ओनली शॉपिंग करेंगे, लेकिन यहाँ पर 20% दिया है, मतलब ये सेकंड इक्वेशन गलत हो जाएगा। सो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें, 1 ओनली, जो कि ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है। आप ऐसे ये वाला पार्ट आपका मेन था कि 90% ही जा रहा है आगे, और ये इक्वेशन निकाल लिए और इस फॉर्मूला से आपने पुट कर दिया, और बाकी सब जो भी तरीका ले लोगे आप तो वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स चला जाएगा। So this is the best method to calculate. अब नेक्स्ट मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, Raju has 9000 with him and he wants to buy a mobile handset, but he finds that he has only 75% of the amount required to buy the handset. Therefore he borrows 2000 from a friend. ठीक है, राजू के पास 9000 रुपया था, लेकिन उसको पता चला कि उसके पास केवल 75% ऑफ the amount है जितना मोबाइल हैंडसेट का प्राइस है, ठीक है। तो ये नौ नौ हज़ार क्या हो जाएगा, जितना मोबाइल का प्राइस है उसका पचहत्तर परसेंट हो जाएगा। तो x into पचहत्तर परसेंट, एक्स मोबाइल का प्राइस मान लिया हम लोगों ने, is equal to नौ हज़ार, ठीक है। ये क्लियर है कि एक्स मोबाइल हैंडसेट का प्राइस है और उसका पचहत्तर परसेंट नौ हज़ार होगा, क्योंकि राजू के पास उतना ही है। तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो this will be three, this will be four, so x is equal to nine thousand into four by three, so this will be three thousand. मतलब मोबाइल का प्राइस कितना आ गया, बारह हज़ार का मोबाइल का प्राइस है, ये हमें यहाँ मिल गया है। और उसके बाद बोला गया है कि therefore he borrows two thousand from a friend, so नौ हज़ार पहले से था और दो हज़ार फ्रेंड से बाई किया, तो अब उसके पास ग्यारह हज़ार आ गया है, लेकिन मोबाइल का प्राइस अभी भी बारह हज़ार है और वो उसके पास अभी ग्यारह हज़ार है, अभी भी उसके पास पूरा पैसा नहीं है। तो ऑप्शन देखेंगे, Raju still does not have enough amount to buy the handset, तो यहाँ पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा, आगे ऑप्शन हमें देखना ही नहीं है, फिर भी देख लेते हैं। Raju has exactly same amount, ये गलत है। Raju has enough amount to buy, ये भी गलत है। Raju has enough amount to buy, मतलब हमारा पहला ऑप्शन सही हो गया। सो ये सिंपल सा क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question is A and B are two heavy steel blocks, if B is place on top of A the weight increase by sixty percent. मतलब सिंपल क्वेश्चन है ये, ए नॉर्मल ए का वेट मान के चलते हैं हमेशा, यहाँ पर परसेंटेज है तो हंड्रेड मान लेते हैं वेट है, और ए के ऊपर बी रख दिया गया तो वेट कितना हो गया, सिक्सटी परसेंट से इंक्रीज हो गया, मतलब ए बी का टोटल वेट कितना हो गया वन सिक्सटी, हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट सिक्सटी होता है तो हंड्रेड प्लस सिक्सटी वन सिक्सटी अब इसका वेट हो चुका है। नेक्स्ट क्या पूछा है, how much weight will be reduce with respect to the total weight of A and B. अब टोटल वेट के रिस्पेक्ट में हमें निकालना है। If B is remove from the top of A, तो टोटल वेट वन सिक्सटी है तो ए का हंड्रेड है तो इसका सिक्सटी होगा। तो अब वन सिक्सटी में से अगर सिक्सटी निकाल लेंगे तो ये कितना परसेंट वेट निकलेगा, मतलब वन सिक्सटी का कितना परसेंट, मतलब एक्स परसेंट हमारा सिक्सटी होना चाहिए। तो ये एक्स परसेंट वेट निकाल लेंगे जो कि बी का वेट है। सो सिंपल इसमें एक्स कैलकुलेट करना है, सो एक्स हम सिंपल कैलकुलेट कर लेंगे, x is equal to sixty into ten by sixteen, तो ये चार गया, ये पंद्रह, ये दो हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा पचहत्तर बाई टू, that is पचहत्तर बाई टू होता है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, मतलब thirty seven point five percent weight reduce हुआ है, जो कि ऑप्शन नंबर डी है। ये सिंपल सा क्वेश्चन बोला है, एक बार और मैं रिपीट कर देता हूँ। पहले ए का सौ वेट ले लिया और जब बी उसके ऊपर रखा गया तो सिक्सटी परसेंट वेट बढ़ गया, मतलब एक सौ सीट एक सौ साठ हो गया। अब बोला गया कि बी को हटाने पे एक सौ साठ में से कितना परसेंट वेट हट जाएगा, तो वही मैंने यहाँ पर लिखा है कि एक सौ साठ का कितना परसेंट, मतलब एक्स को कितना परसेंट हम होगा ये सिक्सटी, तो वही है एक्स हम लोगों ने निकाले थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। ऐसा क्वेश्चन आप लोगों ने बहुत किया होगा। सो अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
A student has got 40% marks to pass an examination. Suppose he get 30 marks and fail by 30 numbers, then what is the maximum marks of the examination? So मान के चलिए मैक्सिमम मार्क्स x है, उसे पास होने के लिए 40% मार्क्स चाहिए, मतलब x into forty by hundred इतना मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हो जाएगा टू बाई फाइव, मतलब टू एक्स बाई फाइव उसको मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। उसे 30 मार्क्स मिला है और वो फेल बाई 30 मार्क्स हो गया है, मतलब 30 मार्क्स और लाता तो वो पास हो जाता, मतलब 30 मिला है उसको और 30 लाता तो पास हो जाता। सो ये पासिंग मार्क्स हो गया। और पासिंग मार्क्स क्या था हमारा, हम लोगों ने पासिंग मार्क्स निकाला था क्या, two x by five, that is equal to two x by five, मतलब sixty is equal to two x by five. So यहाँ से एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया, sixty into five by two, that is ये थर्टी और that is equal to one fifty. So इसका आंसर क्या हो गया, one fifty, that is option number C. ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन में आप ज़्यादा टाइम नहीं लीजिएगा, क्वेश्चन देखिएगा, आंसर टिक मार के आगे चलिएगा, ठीक है, ये क्लियर है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है a shopkeeper sell article 40 and get X percent profit and he sell at 20 and face same percentage of loss. 40 रुपये में बेचता है तो एक्स परसेंट प्रॉफिट होता है, 20 रुपये में बेचता है तो एक्स परसेंट लॉस होता है, तो ओरिजिनल कॉस्ट क्या होगा? तो इससे एक चीज़ तो पक्का हो गया कि 20 में लॉस हो रहा, 40 में प्रॉफिट हो रहा, तो जो ओरिजिनल प्राइस है वो 20 और 30 के बीच में होगा। तो यहाँ से अगर, अगर आंसर एलिमिनेट करना चाहे तो 20 और 30, 20 और 40 के बीच का आंसर कौन सा, केवल 30 है। 10, 20 और 40 ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएगा तो आंसर हमारा 30 हो जाएगा। सो ये डायरेक्टली आंसर मार के आ सकते हैं। अब मैं प्रोसेस से बता देता हूँ प्रोसेस से कैसे जाना है। सो अगर 40 में बेचता है तो एक्स परसेंट प्रॉफिट होता है, तो सपोज पी प्राइस है प्रोडक्ट का, P plus X percent profit मतलब पी का X percent, P X by hundred is equal to 40 रुपया, ठीक है। नेक्स्ट है, अब पी प्राइस है, अब एक्स परसेंट लॉस होता है, मतलब पी का X percent, P by hundred ये इज इक्वल टू ट्वेंटी। ये दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, सिंपल इसको एक्सपेंड करेंगे तो क्या होगा, hundred P plus P X is equal to four thousand. So यहाँ से पी एक्स का वैल्यू निकाल लिए, four thousand minus hundred P. अब सेकेंड वाले इक्वेशन को सिंप्लीफाई कर दे रहे हैं, हंड्रेड पी माइनस ये जो पी एक्स है हम लोग सिंपल यहाँ वैल्यू पुट कर दे रहे हैं, four thousand minus hundred P that is equal to ये हंड्रेड इधर आ जाएगा दो हज़ार, ठीक है। सिर्फ इक्वेशन सॉल्व कर रहा हूँ मैं, hundred P minus four thousand plus ये हंड्रेड है, दो जीरो आ गया गलती से, hundred P is equal to two thousand. So ये hundred P hundred P two hundred P हो गया, और ये चार हज़ार इधर चला जाएगा तो छः हज़ार हो जाएगा। सो पी का वैल्यू छः हज़ार बाई दो सौ मतलब तीस। सो वही हम मैंने गेस करके तीस बताया था, जो कि आप सिंपल यहाँ से गेस कर सकते हैं, या तो प्रोसेस से चाहिए या गेस कीजिए, आंसर सेम है।
मैं तो बस अप्रोच बताऊंगा, ट्रिक बताऊंगा कि आप जल्दी सॉल्व कर पाए, ठीक है। अब next question, question is a person bought a refrigerator worth 22,800 with 12.5% interest compoundly yearly at the end of first year. सबसे पहले वो 22,800 में खरीदता है फ्रिज, रेट है 12.5% कंपाउंड इंटरेस्ट के रेट से। सो पहला साल वो 8,650 पे करता है, दूसरा साल 9,125 पे करता है। तो हमें बताना है कि अब उसका डेट कितना बच गया। तो सबसे पहले हम फर्स्ट ईयर को रेफरेंस लेके चलते हैं। फर्स्ट ईयर में उसका डेट कितना होगा, हम सिंपल PRT by 100 हमें पता है फॉर्मूला, PRT by 100, ये हमारा इंटरेस्ट अमाउंट निकलता है इससे। तो पहला साल में इंटरेस्ट अमाउंट कितना बना है, तो P हमारा हो गया 22,800, R हो गया 12.5, टाइम 1 ईयर का ही निकाल रहे हैं बाई 100। सो ये 10 हो गया, ये 100 दो जीरो कट गया, ये 10 से 2 कर दिए और यहाँ पर हमारा 2 5 25, ठीक है, और ये 2 हमारा यहाँ कट गया 11 4। सो हमारा अगर इसका सॉल्व कर ले 111 इंटू पच्चीस आ गया। सो 111 इंटू पच्चीस ये हो जाएगा हमारा 20, 2 कैरी और 8 5 8 2 10 5 15, 1 कैरी, 5 2 7 1 8 और 2 1 2, मतलब 2850 हमारा ये आ गया, 2850 ये वैल्यू आ गया। इतना लाइबिलिटी बना, मतलब इतना इंटरेस्ट बना फर्स्ट ईयर पे। और फर्स्ट ईयर में उसने पे कितना कर दिया, 8650 पे कर दिया है और उसका इंटरेस्ट केवल 2850 बना है। इसका मतलब है कि 8650 में से 2850 अगर माइनस कर देते हैं तो ये कितना आ जा रहा है हमारा 0 0 अरे आठ आठ सोलह और सात में से दो गया पाँच, मतलब अंठावन सौ प्रिंसिपल अमाउंट पे किया होगा। अंठावन सौ प्रिंसिपल प्लस 2850 ये इंटरेस्ट अमाउंट, ऐसा कुछ पे हुआ होगा, because अट्ठाईस सौ पचासी इंटरेस्ट बन रहा है और ये अंठावन सौ प्रिंसिपल अमाउंट से माइनस होगा, ये 22,800 से। अब इफेक्टिव प्रिंसिपल अमाउंट कितना हो गया, 22,800 में से ये अंठावन सौ माइनस कर देते हैं तो ये हमारा बच गया 0 0 0 और ये हो गया हमारा 17। अब 17,000 प्रिंसिपल अमाउंट हो गया सेकेंड ईयर के लिए। तो अब 17,000 पे हम लोग निकालेंगे कितना बनेगा सेकेंड ईयर। 17,000 प्रिंसिपल हो गया, रेट वही है, into time second year 1 है बाई 100, तो फिर 0 0 0 0 कटा, ये 10 आएगा, ये 10 यहाँ से कट गया, तो हमारा 125 गुना 17, 125 गुना 17 कितना हो जाएगा 35, 3 कैरी, 14 5 19 3 22, 2 कैरी, 7 2 9 10 11, 1 कैरी और 1 एकम 2, मतलब 21 25 इसका लाइबिलिटी आ रहा। और सेकेंड ईयर में भी देखो उसने इक्यानवे पच्चीस पे किया है, तो इक्यानवे पच्चीस पे किया और उसका जो इंटरेस्ट बन रहा है इक्कीस पच्चीस ही बन रहा है, तो 0 0 0 7, मतलब 7,000 जो है वो प्रिंसिपल अमाउंट पे किया होगा।
क्योंकि जब ये जो पेमेंट है एक्चुअल में जब आप देखेंगे ये जो पेमेंट जो हो रहा है इसमें प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट दोनों ऐड है, और ये जो फॉर्मूला से जो निकाल रहे हैं हम लोग, ये सब हम लोग इंटरेस्ट निकाल रहे हैं। अट्ठाईस पचास इंटरेस्ट आ गया, ये दो हज़ार एक सौ पच्चीस इंटरेस्ट आ गया, तो हम लोग दो हज़ार पच्चीस को यहाँ इक्यानवे पच्चीस से माइनस करके हम लोग पता कर रहे हैं कि जब वो पेमेंट हुआ होगा तो प्रिंसिपल अमाउंट में से कितना घटा होगा। तो यहाँ देखिए इस बार सात हज़ार घट गया प्रिंसिपल अमाउंट में से, तो प्रिंसिपल अमाउंट कितना इफेक्टिव था अभी सत्रह हज़ार, तो सत्रह हज़ार में से सात हज़ार घट गया, मतलब अब प्रिंसिपल अमाउंट कितना बच गया हमारा दस हज़ार केवल। ठीक है, प्रिंसिपल अमाउंट हमारा दस हज़ार बच गया केवल थर्ड ईयर स्टार्टिंग में। अब थर्ड ईयर का हम लोग इंटरेस्ट निकाल लेंगे। थर्ड ईयर का इंटरेस्ट कितना होगा, पी इंटू are क्या है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, टी वन ही होगा बाई हंड्रेड, सो ये टेन आ जाएगा, सो एक दो तीन जीरो, एक दो तीन जीरो, तो ये हमारा आ गया बारह सौ पचास, मतलब बारह सौ पचास इंटरेस्ट बच गया और दस हज़ार प्रिंसिपल, तो टोटल डेट कितना बच गया दस हज़ार प्लस बारह सौ पचास, that is equal to one one two five zero, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास ये टोटल डेट बच गया। मतलब अब वो पर्सन को रेफ्रिजरेटर के लिए ग्यारह हज़ार दो सौ पचास पे करना है। अब ऑप्शन देख लेंगे क्या है, ऑप्शन में देखिए लास्ट ऑप्शन ग्यारह हज़ार दो सौ पचास। सो ये हमारा ऐसे हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे। सो ये आपको पता चल गया होगा, सिंपल इंटरेस्ट का सिंपल फॉर्मूला लगा के इंटरेस्ट निकाल लेना है और ये जो पेमेंट किया है फर्स्ट और सेकेंड ईयर उसमें से इंटरेस्ट का पैसा माइनस कर देना है। उससे पता चल जाएगा कि फर्स्ट ईयर में कितना पेमेंट प्रिंसिपल के अगेंस्ट गया है, वैसे ही सेकेंड ईयर में कितना पेमेंट प्रिंसिपल के अगेंस्ट गया है, तो वो पेमेंट इफेक्टिव प्रिंसिपल से माइनस हो जाएगा। तो वैसे प्रिंसिपल माइनस होते रहेगा और लास्ट थर्ड ईयर में हमारा प्रिंसिपल दस हज़ार बच गया और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से बारह सौ पचास रुपये इंटरेस्ट आ गया, तो दस हज़ार प्लस बारह सौ पचास ग्यारह हज़ार दो सौ पचास हमारा अब पे करना है उस पर्सन को। ये क्लियर हो गया। अब मूव करते हैं next question. Question is there is a milk sample with fifty percent water in it, मतलब पचास परसेंट वाटर है मिल्क में, मतलब पचास परसेंट मिल्क होगा, पचास परसेंट वाटर होगा। If one third of this milk is added to the equal amount of pure milk, मतलब इस मिक्सचर का वन थर्ड हम ले रहे हैं और उसमें ऐड कर रहे हैं one third of pure milk. ठीक है, ये जो वन थर्ड मिक्सचर होगा इसमें आधा वाटर होगा आधा मिल्क होगा, तो वन थर्ड का आधा कितना होता है वन बाई सिक्स, तो वन बाई सिक्स वाटर होगा प्लस वन बाई सिक्स मिल्क होगा। आगे पूछा है क्वेश्चन क्या है, then water in the new mixture will fall to, मतलब वाटर का परसेंटेज पूछा है कि वाटर का परसेंटेज न्यू मिक्सचर में कितना होगा। तो टोटल वाटर न्यू मिक्सचर में कितना है हमारा, केवल ये पार्ट है वाटर का, वन बाई सिक्स वाटर का पार्ट है, और टोटल मिक्सचर कितना का बना है one by three plus one by three, मतलब टू बाई थ्री का। ठीक है, इंटू हंड्रेड क्योंकि परसेंटेज निकालना है। क्लियर हो गया, water by total mixture, this is water, this is total mixture, divide into hundred, यही परसेंटेज का फॉर्मूला होता है। इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाई सिक्स इंटू थ्री ऊपर आ जाएगा, टू नीचे आ जाएगा, इंटू हंड्रेड। सो ये टू हो गया और दो दूनी चार, ये पच्चीस हो गया, मतलब आंसर क्या हो गया हमारा पच्चीस परसेंट। ये सबसे सिंपल क्वेश्चन था, option number A. So clear हो गया होगा आपको।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a city 12% household earn less than thirty K, तो यहाँ लिख देंगे 12% जो है ये लेस देन थर्टी के मतलब thirty thousand. Six percent earn more than two, two lakh, तो six percent greater than two lakh, और twenty two percent household earn greater than one lakh. And next information है कि 990 हाउस होल्ड है जो 30,000 और 1 लाख के बीच में अर्न करता है। और हमें क्वेश्चन पूछा गया है कि कितने हाउस होल्ड 1 लाख और 2 लाख के बीच में अर्न करते हैं। तो सबसे पहले हमको निकाल लेंगे कि टोटल हाउस होल्ड कितने हैं। तो यहाँ इक्वेशन से पहले हम लोग देखेंगे कि 30,000 से कम वाले 12% है और 1 लाख से ऊपर वाले कितने परसेंट। देखिए तीन सीरीज बनेगा, आपको पता है। 30,000 से कम वाले पहला, दूसरा बनेगा 30,000 से 1 लाख के बीच में, और तीसरा बनेगा 1 लाख से ऊपर, 1 लाख प्लस। ठीक है, 30,000 से कम वाले हमें पता है 12%, तो ये 12% हो गया। उसके बाद 1 लाख से ऊपर हम निकाल लेते हैं, 1 लाख से ऊपर कितना दिया गया है, 22%, 22%। ये 2 लाख से ऊपर आप इसमें कंसीडर इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि 1 लाख से जो ऊपर होगा उसका कुछ परसेंट 2 लाख से ऊपर वाले में ऑलरेडी ऐड हो गया है। ठीक है, तो बच कितना गया, ये 12% और ये 22%, दोनों को ऐड कर लेंगे तो 12 और 22 30, 34% हो गया। तो बच गया, बचा हुआ कितना, 66%। ये होगा 30,000, क्योंकि 100% हमको करना है, तो 30,000 से 1 लाख के बीच में 66% लोग फॉल कर रहे हैं, और यही 66% लोग हैं 990 लोग, ये वाला जो इक्वेशन दिया है हमारा फोर्थ। तो यहाँ से क्या पता चल रहा कि 66% लोग 990 है, तो 100% कितने होंगे, 100% मतलब टोटल लोग कितने होंगे, 990 डिवाइडेड बाई 66 इंटू 100। ठीक है, ये तो आपको पता है, ये 11 बार में 6 कटेगा और ये 11 बार में 90 बार में कटेगा, तो ये 6 और ये 15, that means total लोग कितना आ गए, 1500 टोटल लोग वहाँ पर हमें पता चल गया कि 1500 लोग हैं। अब क्वेश्चन क्या पूछा है कि how many household earn between 1 lakh and 2 lakh के बीच में कितने अर्न करेंगे। तो आप यहाँ पर गौर से देखिए, 1 लाख से ऊपर 22% है और 2 लाख से ऊपर 6% है। इसका मतलब है 22 में से 6 घटा देंगे तो वैसे नंबर आ जाएंगे जो 1 लाख और 2 लाख के बीच में है। तो 22 माइनस 6 that is 16% जो लोग हैं वो 1 लाख और 2 लाख के बीच में है। तो टोटल लोग हमारा कितना है, टोटल 1500 आया, तो 1500 का 16% सिंपल निकाल लेंगे, 16 बाई हंड्रेड, ये जीरो जीरो कट गया और 16 इंटू पंद्रह कितना हो जाता है 30, 3 कैरी हुआ 14, 1 कैरी 2, मतलब 240 लोग ऐसे हैं जो कि 1 लाख और 2 लाख के बीच में हैं। तो 240 हमारा ऑप्शन नंबर क्या दिख रहा है, बी। ठीक है, ये सिंपल सा इक्वेशन, हमको इक्वेशन सॉल्व करना था। कंफ्यूजन यही होता है कि कभी-कभी लोग क्या करते हैं, 12, 6 और 22 तीनों को जोड़ लेते हैं। हमें तीनों को नहीं जोड़ना है, because जो 22% है ये 1 लाख से ऊपर का ही दिया हुआ है, तो एक ये जो 6% है ये 22% में इंक्लूडेड है, बस ये ध्यान कर-, रखना है। तो वो इस हिसाब से 66% हमारा 990 आएगा। तो बस ये ध्यान रखना है क्वेश्चन में, और कुछ क्वेश्चन में जानना ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Ram bought a cell phone and sold it to the Ram to ten percent profit. मतलब गोपाल बाई करता है सेलफोन, इसमें कभी भी जब भी आपको परसेंट वाला क्वेश्चन है ना, आप हंड्रेड मान के चलिए। सपोज गोपाल ने हंड्रेड रुपीज़ में बाई किया और वो राम को सोल्ड कर दिया टेन, टेन परसेंट का प्रॉफिट में, मतलब हंड्रेड का टेन परसेंट प्रॉफिट दस रुपया, मतलब राम को एक सौ दस रुपया में सोल्ड कर दिया। Then Ram wanted to sell it back to the Gopal at ten percent loss. अब जो राम है वो एक सौ दस का दस परसेंट कितना होता है, ग्यारह रुपया होता है। ग्यारह रुपया लॉस पे बेचेगा तो एक सौ दस में ग्यारह गया, मतलब निन्यानवे रुपया में फिर से वो मोह-, गोपाल को बेच दिया। ठीक है, तो बोला है कि what will be the Gopal position if he agreed. अब गोपाल अगर रेडी हो जाएगा निन्यानवे में खरीदने में तो गोपाल का पोजीशन क्या होगा। तो गोपाल ने इनिशियली सौ रुपये में खरीदा था और उसको फिर से बाई बैक कर रहा निन्यानवे रुपया में, मतलब गोपाल वन कितना रुपया, सौ का निन्यानवे, मतलब एक रुपया प्रॉफिट है, तो सौ का एक रुपया मतलब एक परसेंट प्रॉफिट पे है, एक परसेंट गेन पे है। सो आंसर क्या हो जाएगा, सी वन परसेंट। ये क्लियर है, सिंपल क्वेश्चन था प्रॉफिट गेन का। Question is two number X and Y are respectively twenty percent and twenty eight percent less than the third number Z. ऐसे क्वेश्चन में हमेशा मैंने बोला है जेड को हंड्रेड मान लेने, उसके हिसाब से एक्स कितना है, एक्स ट्वेंटी परसेंट लेस है, मतलब एक्स एट्टी हो गया और वाई ट्वेंटी एट परसेंट लेस है, तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एट सेवेंटी टू, ये हमारा सिनेरियो आ गया। बोला है क्वेश्चन क्या पूछा है, by what percentage is the number Y less than X. So number Y जो है कितना परसेंट एक्स से लेस है, तो यहाँ से आपको पता चल रहा है कि एक्स का कितना परसेंट वाई है, तो एक्स एट्टी है, एट्टी का अगर हम नाइन्टी परसेंट लेते हैं तो ये हमारा एग्जैक्टली सेवेंटी टू आ रहा, मतलब यहाँ पता चल रहा है एक्स का नाइन्टी परसेंट वाई है, मतलब एक्स से दस परसेंट लेस है वाई, तो यहाँ हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी टेन। ये सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं था, सिंपल हमको इक्वेशन बना के सॉल्व कर लेना था। नेक्स्ट क्वेश्चन जाते हैं। The monthly average salary paid to all the employees of the company is five thousand. The monthly average salary paid to the male and the female employees are five two double zero, four two double zero respectively. तो सबसे पहले मेल के लिए एम ले लेते हैं और फीमेल के लिए एफ ले लेते हैं, ठीक है। सो टोटल सैलरी कितना हो जाएगा, M number of males and F total मान के चलते हैं, total sum of the salary of female is F and M is the total sum of the salary of the male, ठीक है। So M is M plus F divided by जो भी टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय होगा, तो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय मान के चलिए एन है, मेल और फीमेल मिला के, that is equal to five thousand. ये एक इक्वेशन बना। नेक्स्ट है the monthly salary paid to the male and female employee is was this. So male को कितना पे किया जा रहा है, बावन सौ, मतलब एम हम लोगों ने माना था टोटल मेल का सैलरी, तो एम डिवाइडेड बाई टोटल में यहाँ N one plus N two कर देते हैं, एन वन मेल का नंबर है, एन टू फीमेल का नंबर है, तो N one is equal to बावन सौ एंड वैसे ही F divided by N two is equal to बयालीस सौ। क्वेश्चन क्या है, the percentage of male employ in a company. तो मेल एम्प्लॉय का हमें परसेंटेज निकालना है। सो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, बस ये हमें इक्वेशन मिल गया और इक्वेशन को सॉल्व कर देना है। सो कैसे सॉल्व होगा आप देखिए, पहला इक्वेशन से क्या लिख सकते हैं, M plus F that is equal to five thousand N one plus N two, ठीक है, ये एक हमारा आ गया। एंड यहाँ से क्या लिख सकते हैं, एम को बावन सौ एन वन लिख सकते हैं और यहाँ से एफ को लिख सकते हैं बयालीस सौ एन टू, ठीक है। और हमें एक्चुअल निकालना क्या है कि percentage of male and female, मतलब हमें एन वन और एन टू निकालना है, because N one number of male है और N two number of female है। N one by N two हमारा टारगेट है निकालना, सिर्फ इक्वेशन में पुट करके। सो अब एम का वैल्यू और एफ का वैल्यू ये वाले इक्वेशन में पुट करते हैं, ठीक है। सो एम प्लस एफ है तो यहाँ लिखते हैं एम का वैल्यू बावन सौ एन वन प्लस एफ का वैल्यू बयालीस सौ N two is equal to five thousand five thousand N one plus N two, N one plus N two. बस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। देखिए दो दो जीरो हम काट दे रहे हैं सब जगह से, ठीक है। तो इफेक्टिव क्या हो गया, बावन एन वन प्लस बयालीस N two is equal to पचास एन वन प्लस पचास एन टू। अब एन वन साथ ये एन वन इधर कर देंगे, एन टू को इधर भेज देंगे, तो ये two N one is equal to बयालीस minus sorry fifty minus forty two eight N two. तो यहाँ से N one divided by N two क्या आ गया, eight by two that is four is to one. इसका मतलब है एन वन हम लोगों ने टोटल नंबर ऑफ मेल लिया था, N two total number of female लिया था। तो हम देख रहे हैं कि टोटल पांच पार्ट हो रहा, जिसमें चार पार्ट मेल है और एक पार्ट फीमेल है, मतलब एट्टी परसेंट मेल है, ट्वेंटी परसेंट फीमेल है। सो हमें निकालना क्या है, मेल और फीमेल, एक बार देख लेते हैं। हमें मेल निकालना है कितना है, तो मेल कितना है एट्टी परसेंट। सो ऐसे हम लोग सिंपल से निकाल सकते हैं। बस एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, यहाँ जो एम हमने माना है, M is the total salary, मतलब जितना मेल मेंबर है सबका सैलरी को मिला के जो सम हो रहा है वो एम है, और एफ क्या है, टोटल फीमेल को जो सैलरी मिला है के एफ हो रहा है। इस कारण से ये इक्वेशन लिखा है, क्योंकि ये टोटल सैलरी हो गया, ये टोटल नंबर हो गया, और ये इंडिविजुअल का सैलरी और टोटल इंडिविजुअल का नंबर हो गया, और हमें N one by N two निकाल लिया। सो ये इस इक्वेशन से आपने सिंपल से क्वेश्चन सॉल्व हो गया है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मूव कर नेक्स्ट मूव करते हैं। Anita's mathematics test has seventy problems, ठीक है, सेवेंटी प्रॉब्लम्स है उसका, उसमें सेग्रीगेट है दस अरिथमेटिक है, दस A for arithmetic, thirty algebra, A R कर देते हैं, ए एल कर देते हैं, एंड थर्टी ज्योमेट्री, ठीक है।
Although she answered 70% of arithmetic, 40% of algebra, तो 10 का 70% हम लोग लिखते जाते हैं। 10 का 70% मतलब 7 क्वेश्चन, कलर मैं चेंज कर लेता हूँ, 7 क्वेश्चन सही की है, ठीक है। और 40% ऑफ अलजेब्रा, 30 का 40% कितना होता है, 12 क्वेश्चन, 12 क्वेश्चन सही किया है। और 60% ज्योमेट्री, 30 का 60% मतलब छः तिया अठारह, अठारह क्वेश्चन उसने करेक्टली सॉल्व किया है। But he did not pass the exam because she got less than 60% marks, तब भी ये 60% मार्क्स से चूक गया, चूक गई। So the number of more question you would answer to get the 60% marks. तो अब देखेंगे कि कितना मार्क्स उसको 60% मार्क्स चाहिए, तो टोटल क्वेश्चंस कितना है, 30 30 30, मतलब 70 क्वेश्चन है, 70 टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है। और 70 का 60% कितना होगा, क्योंकि अगर 70 में से 60% चाहिए तो 70 का पहले 60% निकालना होगा। कितना आ रहा, 70 का 60% हो गया हमारा 42, मतलब उसको 42 क्वेश्चन टोटल करेक्ट करना है। तो उसने करेक्ट कितना क्वेश्चन, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन किया है, ये 18 12 और 7, मतलब 18 12 30 और 7 37, 37 क्वेश्चन करेक्ट किया है। और पास होने के लिए उसको 42 क्वेश्चन करेक्ट करना है, तो और कितना क्वेश्चन करेक्ट करना है, सिंपल हम 37 से माइनस कर देंगे तो 5, मतलब और 5 क्वेश्चन अगर वो करेक्ट कर लेती तो वो पास हो जाती। तो सिंपल बी हमारा 5 आंसर हो जाएगा। ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, इक्वेशन लिखे सॉल्व कर। Next question, W can do 25% of the work in 30 days, मतलब W 25% of the work 30 days में कर देता है, मतलब W पूरा काम 120 दिन में कर देगा। डायरेक्टली हम लिख रहे हैं 120 डेज में, 25% 30 दिन, तो 100% 120 दिन, सिंपल है। X can do 1/4 of the work in 10 days, तो X अगर 1/4 10 में कर रहा है तो टोटल काम करने में उसको कितना दिन लगेगा, 40 दिन, 40 days. Y can do 40% of the work 40 days, तो Y अगर 40% काम 40 दिन में कर रहा है तो 100% काम 100 डेज में कर देगा, क्लियर है। And Z can do 1/3 of the work in 30 days, तो Z अगर 1/3 30 दे रहा तो अगर टोटल काम करना है तो तेरह तिया उनचालीस डे में कर देगा। हम लोग डायरेक्टली लिखते जा रहे हैं। So who will complete, complete the work first, मतलब सबसे पहले कौन काम करेगा, तो यहाँ इक्वेशन से ही हमको पता चल रहा है एक्स 40 दिन में, सॉरी यहाँ जेड हमारा 39 दिन में कर रहा है, तो जेड सबसे फास्ट काम करेगा, मतलब ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए सिंपल हम लोगों को कुछ इक्वेशन लिखना ही नहीं पड़ा, डायरेक्ट आंसर निकल गया। अब आगे बढ़ते हैं। Question is the total emoluments of two person are same but one get allowance to the extent of 65% of his basic pay and other get at the extent of 80%. So हमें निकालना है the ratio of basic pay of former to the basic pay of latter, ठीक है। सो हम क्या करेंगे कि फॉर्मर का बेसिक पे एक्स मान लेंगे और लेटर का बेसिक पे वाई मान लेंगे। तो एक्स को टोटल इमोलूमेंट्स क्या मिलता है, पर, जैसे पर्सन ए है और पर्सन बी है, सो ए का बेसिक पे एक्स है, बी का बेसिक पे वाई है, तो ए को टोटल इमोलूमेंट्स मतलब टोटल पैसा कितना मिल रहा है कंपनी से, तो X as a basic pay मिल रहा प्लस 65% उसको और उस एक्सटेंट में अलाउंस मिल रहा है, मतलब एक्स का 65% बाई 100, ये टोटल एक्स को मिल रहा है। इस ये बराबर है वाई का बेसिक पे प्लस इसका अलाउंस, तो बेसिक पे वाई प्लस इस पे 65% का अलाउंस मिल रहा है, इसको 80% का अलाउंस मिल रहा है, 80 बाई 100। सो ये दोनों इक्वल हो गया, बी को मिल रहा है। तो अब सिंपल ये दो इक्वेशन है, दोनों को इक्वेट कर लेंगे और हमें चाहिए क्या, the ratio चाहिए, मतलब एक्स बाई वाई हमें फाइंड करना है। तो सिंपल सा इक्वेशन सॉल्व करेंगे, hundred x plus sixty five x by hundred is equal to hundred y plus eighty y by hundred. ये हंड्रेड हंड्रेड कट गया, तो यहाँ हमारा आ गया one sixty five x is equal to one eighty y. तो एक्स बाई वाई क्या आ गया हमारा, one eighty by one sixty five. इसको अगर हम पाँच से काटने का कोशिश करेंगे तो ये पाँच तिहाई पंद्रह, तीन जीरो छः, छत्तीस बार में जाएगा, और ये पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच तिहाई पंद्रह, ठीक है, तीन बार तीन से फिर कटेगा, ये बारह और ये ग्यारह, मतलब रेशियो क्या आ जा रहा है बारह बटा ग्यारह, मतलब twelve is to eleven. Option देखेंगे, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ये सिंपल है, बस ये ध्यान रखिएगा टोटल इमोलूमेंट्स मतलब बेसिक पे प्लस ये जो अलाउंस मिल रहा है दोनों मिला के टोटल इमोलूमेंट्स होता है। केवल आप अलाउंस मत ऐड कर दीजिएगा, उसमें कभी कभी कंफ्यूजन होता है। अगर आप अलाउंस ऐड करेंगे ना, आप देखिएगा आपका आंसर ए आ जाएगा, तो ये आप एक गलती कर लेते हैं और जानबूझ के ऑप्शन यूपीएससी आपको देगा वो ऑप्शन, ठीक है, तो ये एक ध्यान रखिएगा। Next question, question is candidate in a competitive examination consisting of 60% men and 40% women. So मान के चलते 100 कैंडिडेट है, इसमें 60% मतलब 60 मेन है और 40 वुमेन है। सो यहाँ दो चीज़ आप कंसीडर कीजिएगा, जब हम नंबर लिख रहे हैं 60 मेन और 40 वुमेन, तो ये परसेंटेज साथ में ही है, क्योंकि मैं 100 को रेफरेंस लेके कर रहा हूँ। तो हम लोग लास्ट में अगर ऐसा ज़रूरत पड़े कि 60 को परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो सेम परसेंटेज ही होगा, क्योंकि 100 को रेफरेंस लेके किया जा रहा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, 70% men and 75% women cleared the qualifying test. So qualifying test में क्या हुआ है कि 70% मेन मतलब 60 का 70% 42 मेन, ठीक है, और 40 का 75% मतलब 30 वुमेन। सो यहाँ पर हम 42 मेन भी लिख सकते हैं, 42% मेन भी लिख सकते हैं, क्योंकि अगर हम 60% मेन का 70% निकाले तो वो 42% ही होता है, तो परसेंटेज और मेन यहाँ दोनों बराबर लिखा जा सकता है, बस ये ध्यान में रखिएगा। सो यहाँ 30 वुमेन हो गया, ये क्या हुआ, इन लोग फाइनल टेस्ट में इंटर कर गया है। नेक्स्ट है where 80% men and 70% women are successful. अब 42 मेन और 30 वुमेन में अब 80% मेन मतलब 42 का 80%, 42 इंटू एटी बाई हंड्रेड सो ये हो जाएगा 0 0 कटा and this will be 4, this will be 5, so 8 और 16, 168 by 5 which is equal to 3 और 33.30 लगभग होगा, दैट इज 6। मतलब 33.6% मेन सक्सेसफुल हुए हैं आफ्टर क्वालिफाइंग और फाइनल टेस्ट में, और से 70% वुमेन सक्सेसफुल हुई है। तो वुमेन 30 है तो 30 का 70% कितना हो जाएगा, 30 का 70% बाई 100 दैट इज 0 0 0 0, मतलब 21% वुमेन सक्सेसफुल हुई है। ठीक है, अब हम लोग इक्वेशन देख लेते हैं। Success rate is higher for women ये बोला गया है, लेकिन आप देख रहे हैं सक्सेस रेट मेन का कितना है, 33 है और वुमेन का 31 है, मतलब पहला स्टेटमेंट गलत है। सेकंड है overall success rate is below 50%, so overall success rate कितना हो जाएगा, तैंतीस प्लस तैंतीस पॉइंट सिक्स प्लस इक्कीस, जो कि हो जाएगा four five fifty four point six percent, जो कि 50% से ज़्यादा है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी गलत। More men clear the examination than women, तो बट ऑब्वियस है कि अगर 33.6 मेन 33.6% अगर मेन एग्जाम क्लियर किए हुए हैं, अगर 100 को ही रेफरेंस माने, अगर 100 को रेफरेंस ही माने तो चलिए पॉइंट में ले लेते हैं, 100 के रेफरेंस में बस हम आंसर निकाल लेते हैं। अब नंबर्स ज़्यादा होंगे ये पता है, बट अब 100 के रेफरेंस में देखें 33.6 मेन है और केवल 21 वुमेन है, तो more men clear the examination, मतलब ये एग्जैक्टली करेक्ट स्टेटमेंट है, मतलब सी करेक्ट है। और डी तो वैसे बोथ ए एंड बी दिया है तो ये तो ऐसे ही गलत हो जाएगा, तो आंसर हमारा हो जाएगा C, more men clear the examination. So ऐसे आप ये ऐसे क्वेश्चन को अप्रोच कर सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है in a town 45% population read magazine A. तो जब भी परसेंटेज का है तो आप मान के चलिए कि 100 आप एक रेफरेंस पॉइंट ले लीजिए, क्योंकि 100 रेफरेंस पॉइंट पे दो चीज़ होता है, एक तो नंबर हमें मिल जाता है और दूसरा अगर किसी पॉइंट पे परसेंटेज निकालना है तो वो नंबर ही परसेंटेज हो जाता है। जैसे बोल रहा है कि 40% of the people are reading Hindi newspaper, तो अगर 100 रेफरेंस ले लिए तो 40% भी हो गया, 40% भी हो गया, इस कारण से 100 रेफरेंस लेते हैं। So in a town 45% population read magazine A, तो ए 45% मतलब 45 पीपल, दोनों सेम है। 55 read magazine B, so B 55, 40 read magazine C, तो C 40, 30 read magazine A and B, तो ए एंड बी मतलब ए इंटरसेक्शन बी होगा, मतलब ए बी का दोनों जो रीड करते हैं, that is A and B कितना दिया हुआ है हमारा, read A and 15 read sorry 30 दिया हुआ है, 30 एंड देन दिया है 15 read magazine B and C, so B and C that is equal to 15. Then 25 read magazine A and C, B and C है, and 25 read A and C, 25, and 10 read all of the three magazine, मतलब A union B union C, ये हो गया 10। तो हमें निकालना है what percent percentage do not read any magazine, मतलब कितने लोग मैगजीन रीड नहीं करते हैं। तो यहाँ से एक क्लैरिटी हमें दिख रहा है, हमें बस इसमें एक फॉर्मूला यूज करना है। आपको पता होगा कि n of A union B union C का फॉर्मूला क्या होता है, n of A plus n of B plus n of C, उसके बाद plus n of A intersection B plus n of A intersection, sorry ये माइनस होता है यहाँ पर, माइनस, ये भी माइनस में होता है, ए इंटरसेक्शन बी हो गया, फिर B intersection C minus n of C intersection A या A intersection C plus n of A intersection B intersection C. ठीक है, तो अब हमें ये जो राइट हैंड साइड है इसका सब वैल्यू पता है, और सब वैल्यू बस हम पुट कर देंगे। N of A N of B N of C यहाँ दिख जाएगा, N of A B C, बस पुट करते जा रहे हैं, forty five plus fifty five plus forty, उसके बाद माइनस में है ये minus n of A intersection B minus minus thirty minus fifteen minus twenty five plus ये टेन प्लस टेन। तो वैल्यू निकाल लेंगे कितना है, ये चार प्लस में है तो पैंतालीस और पचपन सौ, एक सौ चालीस, एक सौ पचास, माइनस ये तीन माइनस में है तो पच्चीस और पंद्रह चालीस, तीन सत्तर, तो ये वैल्यू कितना आ गया एट्टी। मतलब एट्टी लोग हैं जो कि ये वाला एन, एट्टी लोग ऐसे हैं जो कि कोई ना कोई न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। N of A union B union C का मतलब होता है ए कितने लोग हैं जो A B A B C में से कोई ना कोई न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, मतलब अस्सी लोग आ गए जो कि कोई ना कोई न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। और हम लोगों ने रेफरेंस के लिए हंड्रेड पॉइंट लिया, मतलब अस्सी आ गए, मतलब ट्वेंटी बच गए जो कोई न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते, मतलब यही ट्वेंटी परसेंट जो हमारा वैल्यू बच चुका है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा इसमें, ऑप्शन नंबर सी जो कि ट्वेंटी है। ये क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। बस ये फॉर्मूला आपको याद रहना था, ये फॉर्मूला याद हो गया तो सिंपल सा आंसर बन गया। अब next question, question is if Sohan while selling two goats at the same price, ये याद रखिएगा सेम प्राइस दिया है, makes a profit of ten percent on one goat and suffer a loss of ten percent on other goat. मतलब वो दो गोट बेचता है सेम प्राइस में, एक में दस परसेंट प्रॉफिट होता है, एक में दस परसेंट लॉस होता है। तो हमें निकालना है, ये चार इक्वेशन में हमें एक फाइंड करना है, वो तो फाइंड हो जाएगा। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए आप फाइंड करते हैं। तो जस्ट सपोज मान के चलते हैं कि सोहन ने पहला गोट पी वन प्राइस पे खरीदा था, ठीक है, और उसको टेन परसेंट प्रॉफिट पे बेचा, मतलब P one price plus P one का ten percent, P one into ten by hundred, ये इतना पे पहला गोट बेचा है, ठीक है।
That is equal to second goat, because second goat का भी जो सेलिंग प्राइस है वो सेम है। तो suppose second goat P two price पे खरीदा होगा और इसको दस परसेंट लॉस पे बेचा गया है, मतलब माइनस पी टू का दस परसेंट, टेन बाई हंड्रेड, ठीक है। ये दो इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो ये यहाँ आ जाएगा hundred P one plus ten P one और ये नीचे हंड्रेड दोनों तरफ से कट जाएगा, पी टू माइनस, सॉरी यहाँ hundred P two, hundred P two minus ten P two, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये एक सौ दस P one is equal to ninety, ninety P two. So यहाँ से P one by P two is equal to nine by eleven, मतलब अब हमको पी वन और पी टू का रेशियो हमें मिल गया कि वो कितना में गोट खरीदा होगा, क्योंकि यहाँ मेन क्वेश्चन है कि दोनों का गोट सेम प्राइस में बेचा है, ये वाला ध्यान रखना है। अब हम लोग क्या करते हैं कि रैंडमली मान लेते हैं पी वन का कितना है कॉरस्पॉन्डिंग नौ है और पी टू का ग्यारह है, तो हम लोग दस दस से मल्टीप्लाई करके एक एग्जाम्पल ले लेते हैं क्योंकि हमें तो आंसर एलिमिनेट करना है। तो मान के चलते हैं जो पहला गोट है वो नब्बे रुपये में खरीदा होगा, नौ का कॉरस्पॉन्डिंग, और दूसरा गोट एक सौ दस में खरीदा होगा, ठीक है। सो पहला गोट नब्बे में खरीदा और इसको दस परसेंट प्रॉफिट होगा, मतलब प्लस नाइन का प्रॉफिट होगा, तो ये निन्यानवे रुपये में बेचेगा। एंड सेकेंड गोट अगर एक सौ दस में खरीदा होगा तो दस परसेंट का लॉस मतलब माइनस ग्यारह का लॉस, तो ये भी निन्यानवे, मतलब इस अब ये नब्बे और एक सौ दस फाइंड करने के लिए ही हम लोगों ने पी वन और पी टू का रेशियो निकाला है, वरना अगर पी वन पी टू का रेशियो नहीं निकलता तो हम बता नहीं पाते कि पी वन और पी टू मतलब जो इनिशियल कॉस्ट प्राइस है गोट का वो क्या था। तो अब हमें क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं इक्वेशन पे। फर्स्ट है, अब निकाल लेते हैं कितना में बेचा है, तो उसका टोटल कॉस्ट प्राइस कितना हो गया, नब्बे प्लस एक सौ दस, दो सौ रुपये में वो गोट खरीदा है, और सेलिंग प्राइस मतलब दोनों निन्यानवे में बेचा है, मतलब निन्यानवे into two that is equal to one ninety eight. इसका मतलब है आपको यहाँ दिख रहा है दो सौ में खरीदा और एक सौ अंठानवे में बेचा, मतलब दो रुपया का लॉस हुआ है, और दो सौ के हिसाब से दो रुपये कितना होता है, एक परसेंट, मतलब उसको एक परसेंट का लॉस हुआ है। अब ऑप्शन देख लेंगे कौन सा है। सो ऑप्शन नंबर सी देखिए लिखा है ही suffer a loss of one percent. So ये तरीका है ऐसे क्वेश्चन को डील करने का। आपको एग्जैक्टली क्लियर हो गया होगा क्या मैंने समझाया है, ठीक है। ये प्रॉफिट लॉस परसेंटेज से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है a tank full petrol in the Arun Motors last for ten days, if he starts using twenty five percent more every day how many days it will last petrol last. मतलब अगर मोटरसाइकिल में अगर आप पेट्रोल फुल कर देते हैं तो दस दिन चलता है। अब पर डे अगर आप पच्चीस परसेंट ज़्यादा चलाएंगे मोटर, पच्चीस परसेंट ज़्यादा चलाएंगे तो पेट्रोल कितने दिन में कवर होगा। मान के चलिए कि एक यूनिट पेट्रोल है, एक यूनिट पेट्रोल एक दिन में ख़त्म होता है, तो टैंक कितने का होगा, 10 यूनिट पेट्रोल का होगा, सो that 10 दिन में टैंक खत्म होता होगा, ठीक है। ऐसे ही रिलेशन बना के आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, देखिए कितनी आसानी से होगा। 10 यूनिट 10 दिन में। अब बोला है 25% ज़्यादा स्टार्ट किया, मतलब एक दिन में अब 1.25, मतलब एक का पर, एक यूनिट का, एक का 25% कितना होता है 0.25, तो 1.25 हो गया, मतलब एक दिन में 1.25 यूनिट हम लोग यूज़ करना चाह रहे हैं, तो कितना दिन और यूज़ कर सकेंगे। तो आप डायरेक्टली दिख रहा है इक्वेशन, हम 10 से 1.25 को डिवाइड कर देंगे, तो ये हमारा आ जाता है 8, ठीक है। आप 1.25 को 8 से मल्टीप्लाई करके ही देख लीजिए, ये 10 आ जाता है। तो इसका मतलब 8 दिन हम लोग पेट्रोल यूज़ कर पाएंगे, तब तक पेट्रोल खत्म हो जाएगा पूरा टैंक का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी एट। ये सिंपल से अगर ये यूनिट वाला आप कर लिए तो आप आसानी से इसका आंसर निकाल लेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, two number X and Y are respectively 20% and 28% less than the third number, what is the percentage of Y that is less than X. शायद ये क्वेश्चन हम लोगों ने एक बार किया हुआ है, तो जल्दी जल्दी इसको कर लेते हैं। मान के चलिए जेड जो है वो 100 है, ठीक है, और एक्स कितना है 20 कम है, तो एक्स क्या हो जाएगा 100 का 20% कम मतलब 80, और वाई क्या हो जाएगा 100 का 28% कम मतलब 72। तो पूछा गया है कि by what percentage number Y is less than X, तो वाई कितना लेस है। तो आप देखेंगे कि एक्स का मतलब 80 का 90% आप अगर निकालते हैं तो ये कितना हो जाता है 72, मतलब एक्स का 90% वाई है, मतलब वाई एक्स से 10% कम है, 10% आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन करवा चुका हूँ। Question is in an examination there are 3 subject A B C, A student has to pass in each subject, ठीक है। 20% student fail in subject A, मतलब ए है, ए में क्या है 20% फेल हो गया है, मतलब 80% पास हुआ होगा। तो मान के हम 100 मान के ही चलते हैं, 100 स्टूडेंट है, उस हिसाब से मान के चल रहे हैं कि, अ, 20 फेल 80 पास। बी में वैसा ही डेटा हुआ है, दिया हुआ है 22 फेल है, इसका मतलब है 78 पास है। सी का डेटा है 16 फेल है और 16 के हिसाब से 84 पास है। क्वेश्चन पूछा गया है कि the total number of student passing the whole examination lies between, तो हमें निकालना है कि कितने लोग, कितने स्टूडेंट पास हुए होंगे, कितने परसेंट पास हुए होंगे। तो हम लोग सबसे पहले मिनिमम केस लेंगे, फिर मैक्सिमम केस लेंगे। तो सबसे पहले मिनिमम केस लेने के लिए हम क्या करेंगे कि मैक्स टू मैक्स स्टूडेंट को फेल करवाना है अपने को, ठीक है। तो मान के चलेंगे ये जो 20 स्टूडेंट फेल हुआ है, ये 22 स्टूडेंट फेल हुआ है और ये 16 स्टूडेंट फेल हुआ है तीन सब्जेक्ट में। तो हम सो हम ये मान लेंगे कि तीनों जो स्टूडेंट है, ये 20 स्टूडेंट अलग है, ये 22 अलग है, ये 16 अलग है। तो टोटल फेल कितना हो गया, 20, 22 और 16, ये 6 2 8 और ये 5, मतलब टोटल 58 स्टूडेंट फेल हो चुका है। तो इस केस में पास कितना होगा, 44, सॉरी इस केस में 42 स्टूडेंट पास होगा। तो यहाँ 100 का रेफरेंस लिए, मतलब 42% स्टूडेंट पास होगा। ये तो लोअर लिमिट हो गया। और अब अपर लिमिट लेना है, मैक्स टू मैक्स, अब मैक्सिमाइज करना है कि कितने स्टूडेंट पास हुए हैं।
तो मैक्सिमाइज के लिए हम क्या करेंगे, जो ये 22 स्टूडेंट फेल दिख रहे हैं ना, हम मान लेंगे इसी 22 स्टूडेंट में ये 20 स्टूडेंट भी होंगे, कि यही 22 में से इस 22 में ही 20 जो होंगे जो ए में भी फेल हुए होंगे, और इसी 22 में से ये 16 होंगे जो सी में भी फेल हुए होंगे। तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो फेल हुए होंगे तीनों में, मतलब मैक्सिमम जो फेल हुए होंगे वो तो 22 ही होगा, क्योंकि यही 22 स्टूडेंट तीनों में फेल कर रहे हैं। तो टोटल पास कितने हुए होंगे, 100 माइनस बाईस, that is 78। तो जब हम लोग मिनिमम माने, मैक्सिमम को फेल कराए तो पास 42 हुआ, जब मिनिमम को फेल कराए तो पास 78 हुआ, तो रेंज क्या हो गया 42 टू 78, जो कि ऑप्शन नंबर बी है। तो ऐसे क्वेश्चन में हमेशा मिनिमम और मैक्सिमम वाला केस लेके चलिए, कभी आपका ऑप्शन गलत नहीं होगा, ठीक है। Question is in an examination 70% of student pass in paper 1। So paper 1 में क्या करेंगे, 70% स्टूडेंट पास है तो 30% फेल होंगे। पेपर 2 में सेम दिया गया है कि पेपर 2 में 60 पास है तो 40 फेल होंगे। 100 को रेफरेंस लेके हम लोग कर रहे हैं। और 15% student failed in both the paper, तो N of both the paper मतलब इंटरसेक्शन लेते हैं, 1 इंटरसेक्शन 2। ये सब सेट थ्योरी आपको बताना नहीं पड़ेगा, मैंने सॉल्व करा है बहुत सारा। That is equal to 15। ये सब परसेंटेज में है, इस भी 15% में ही लेके चल रहे हैं। और नेक्स्ट बोला है while 270 student pass in both the paper, that means N of one paper union second paper ये हो गया 270। बस याद रखिएगा ये 270 नंबर में दिया हुआ है और बाकी इतना ये सब कैलकुलेट किए परसेंटेज में है। तो हम क्या करेंगे, एन ऑफ 1 यूनियन 2 को भी परसेंटेज में कन्वर्ट कर देंगे। तो हम फॉर्मूला में पता है N of 1 union 2 is equal to N of 1 plus N of 2 minus N of 1 intersection 2। ये फॉर्मूला बार बार मैं लिखवाता हूँ। सो ये हमें निकालना है। तो एन ऑफ 1 मतलब ये पासिंग वाला दिया है तो हम लोग पासिंग वाला वैल्यू लेंगे। तो एन ऑफ 1 पासिंग कितना है 70 प्लस 2 का पासिंग 60 माइनस कॉमन पासिंग कितना है 15। So that is equal to 130, sorry ये 15 क्या है, ये 15 फेल का दिया हुआ है, 15 who are failed in both the paper. तो अगर 15 फेल है तो पास कितना होगा, 85 पास होगा, ठीक है। तो हम लोग को पास वाला लेना है यहाँ पर 85, क्योंकि पास का वैल्यू दिया हुआ है, देखिए 270 स्टूडेंट हु पास्ड, तो 85 ले लिए, तो 130 माइनस 85 ये हमारा हो गया 45। इसका मतलब है ये परसेंटेज में, सब परसेंटेज में वैल्यू है, तो मतलब 45% हो गया और ये सेम वैल्यू 270 दिया हुआ है। तो 40 यहाँ लिखते हैं 45% का मतलब 270, तो 100% मतलब 270 डिवाइडेड बाई 45 इंटू 100। सो ये 9 बार में कटेगा, ये 20 बार में, और ये 9 30, 30 इंटू 20 that is 600। इसका मतलब है टोटल स्टूडेंट कितने होंगे 600।
जो ऑप्शन नंबर ए है। ये सिंपल है, सेम फॉर्मूला यूज़ करके हम लोगों ने बनाया है, क्योंकि बस ये ध्यान दीजिएगा ये बाकी सब कैलकुलेशन, ये जो पार्ट का कैलकुलेशन हम लोगों ने किया है ये सब परसेंटेज में किया है और ये नंबर में है। तो हम लोगों ने निकाल लिया कि इस पार्ट को अगर परसेंटेज में कैलकुलेट करेंगे तो हमारा कितना आ जा रहा था परसेंटेज, 45। तो 45% डिनोट करता है 270 स्टूडेंट को, तो 100% कितना डिनोट करेगा, तो वो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट हो जाएगा। ठीक है, अब next question. Question is a person purchase 100 pen at the discount of 10%. The net amount of the money spent by the person to purchase the pen is 600. मतलब 600 रुपया में वो 100 पेन परचेज करता है। अभी ये 10% डिस्काउंट कुछ नहीं रखेंगे क्योंकि 10% डिस्काउंट का काम ही नहीं आएगा, ये बस आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए दिया गया है, हम लोग बिना इसको यूज़ किए निकालेंगे। नेक्स्ट बोला है the selling expense incurred by the person are 15% on the net cost price. So net cost price कितना है उसका, 600 है, तो 600 पे 15% उसको सेलिंग एक्सपेंस लग रहा, मतलब बेचने वगैरह में खर्चा लग रहा 15%। तो 600 का 15% कितना होता है, 600 इंटू फिफ्टीन बाई हंड्रेड, तो जीरो जीरो कट गया, मतलब 90 रुपया। मतलब 600 इसका कॉस्ट प्राइस प्लस 90 रुपया उसका मैनेज करने में, सेल करने में लग रहा है, तो इसका 690 खुद का पैसा लग गया, मतलब 690 इसका अब नेट कॉस्ट प्राइस हो गया है। क्वेश्चन क्या पूछा है कि what should be the selling price of 100 pen in order to earn 25% profit. मतलब ये सेल, सेलर का अपने पॉकेट से 690 रुपये लग चुका है और अब इसको 25% का प्रॉफिट चाहिए, तो 690 का 25% कितना होता है हम लोग निकाल लेंगे, 25 बाई इसका 25% निकाल लेंगे, कितना है 25 बाई हंड्रेड। ठीक है, तो ये हो जाएगा 4, so that is equal to 4 हो जाएगा, चार एकम चार, दो नौ, मतलब छः चौके, सॉरी चार दो नौ हो जाएगा, सात चौके अट्ठाईस और टू पॉइंट फाइव, मतलब एक सौ बहत्तर पॉइंट फाइव रुपीज़ ज़्यादा उसको पच्चीस परसेंट इसका एक सौ बहत्तर पॉइंट फाइव हो जा रहा है। इसका मतलब है जो उसका टोटल प्राइस रखा है, लगा है उसका 690, इसमें इसको एक सौ बहत्तर पॉइंट फाइव रुपीज़ और ऐड करके बेचना होगा, जो कि हमारा हो जाता है 862.50। मतलब ये प्राइस पे जब बेचेगा तब उसको 25% का प्रॉफिट होगा। ठीक है, ये क्लियर है। ये 10% और ये 100 पेन, ये कोई मतलब नहीं बनता इसमें, सिंपल बोला गया है। एक बार और मैं समझा देता हूँ कि उसको 100 पेन ही आप हटा दीजिए, कुछ प्रोडक्ट परचेस करता है जिसका दाम है 600 रुपया और उसमें वो 15% अर्थात 90 रुपया उसको मेंटेनेंस चार्ज लग जाता है, सेलिंग चार्ज, तो उसका कॉस्ट पड़ गया 690 और वो 25% प्रॉफिट कमाना चाह रहा, तो 690 में 25% प्रॉफिट कमाएगा, मतलब एक सौ बहत्तर रुपया प्रॉफिट कमाएगा, तो 690 प्लस एक सौ बहत्तर पॉइंट फाइव हमारा आ गया 862.5, जो कि ऑप्शन नंबर सी है।
बस क्वेश्चन ऐसे कॉम्प्लेक्स दे दिया गया है, क्वेश्चन बहुत ईजी है, केवल 25% वाला कॉन्सेप्ट है इसमें। Question is the average salary of 100 employees in an office is 16,000। तो जब भी पर मंथ जब भी एवरेज दिया रहे तो आप क्या कीजिए कि सम कैलकुलेट कर लीजिए। Suppose employee E one plus E two plus dot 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 E hundred divided by hundred is equal to average होता है, मतलब 16,000। तो ये ऊपर वाला पार्ट जो न्यूमरेटर पार्ट है इसको हम कैपिटल ई मान लेते हैं, जो कि sum of the salary of all employee है, that is equal to 16 into ten to the power five, ठीक है, ये दो जीरो और तीन जीरो पाँच, ये सम हो गया टोटल सैलरी का, ठीक है, सबका। अब बोला गया the management decided to raise the salary of each employee by 5% but stop the transport allowance of 800 per month which is paid earlier to every employee. What is the new average salary? So new average salary का फॉर्मूला क्या होगा कि टोटल सैलरी अब कितना मिल रहा है, तो टोटल सैलरी कैलकुलेट करेंगे हम। तो सबसे पहले 5% इंक्रीज किया गया है, तो सैलरी कितना है इन लोगों का, 16 पे पाँच जीरो एक दो तीन चार पाँच, और 5% इंक्रीज ईच पर्सन का है, तो हम टोटल में ही 5% इंक्रीज कर देते हैं तो इफेक्टिव हो जाएगा into 5%, five by hundred minus eight hundred जो ट्रैवल अलाउंस मिलता था वो अब नहीं मिलेगा, तो 800 एक का है तो 100 का कितना हो जाएगा, क्योंकि 100 एम्प्लॉई है, into 100 divided by total 100, ठीक है। सो ये जो वैल्यू है, पहले ये वैल्यू निकाल लेते हैं, 100 छोड़ते, ये वैल्यू कितना होगा, ये जो वैल्यू है क्या हो जाएगा, अब टोटल सैलरी 100 एम्प्लॉय का कितना मिलेगा, ये वैल्यू है, ठीक है। सो 16 जो पार्ट है ये ऐसे रहने देते हैं, ये 0 0 काट देते हैं, तो सोलह पच्चीस अस्सी, मतलब ये हमारा 80,000 हो गया, माइनस ये भी 80,000 हो गया। आप देख रहे हैं ये दोनों कट जा रहा है, तो टोटल सैलरी जो है अभी उतने का उतना ही है। इसका मतलब है टोटल सैलरी उतने का उतना है और टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय भी उतना है, मतलब एवरेज में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो एवरेज कितना था पहले 16,000, अब भी 16,000 ही रहेगा। सो इसमें वैसा ही क्वेश्चन देगा आपको कि इजीली सॉल्व हो जाए या कुछ कट जाए। CSAT इतना ध्यान देता है, बस थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है कि कैलकुलेशन ज़्यादा नहीं करना है question. Question is a trader fix the price of an article in such a way that giving the rebate of 10% on the fixed price he made the profit of 15%। मतलब उसने प्राइस ऐसे प्रोडक्ट का रखा है कि 10% डिस्काउंट या रिबेट देने के बाद भी वो 15% कमा ले रहा है। The cost of the article is 72, ठीक है। The fix price is on, मान के चलते हैं एक्स फिक्स प्राइस है, ठीक है, और वो कमा कितना रहा है 10%, वो 10% उसको रिबेट दे दिया है फिक्स प्राइस पे, मतलब 90% जितना भी प्राइस रखा होगा उसका 90% उसने लिया, जो भी सामान बेचा उसका 90% लिया, 10% रिबेट दिया, तो that is equal to ये जो पैसा आया, ये पैसा 72 जो इसका कॉस्ट प्राइस है इससे 15% ज़्यादा प्रॉफिट लेके आया, मतलब 72 प्लस 72 का 15%, ये 15% प्रॉफिट जोड़ लिया, तब ये और ये डिस्काउंट मिला के दोनों बराबर हो जाएगा। सो बस ये दो इक्वेशन को सॉल्व कर देना है। ये हो गया बहत्तर सौ plus zero eight zero one divided by hundred. So hundred hundred यहाँ से कट गया, तो ये हमारा ninety x is equal to, ये दोनों को जोड़ देंगे तो eight two eight zero x is equal to eight two eight zero by ninety. So nine nine cut गया एंड नौ नौ इक्यासी और एक आठ नौ दूनी अठारह, मतलब नाइन्टी टू, एक्स का वैल्यू नाइन्टी टू आ गया। ऑप्शन देख लेंगे, एक्स का वैल्यू नाइन्टी टू सी है। ये एकदम सिंपल सा कॉस्ट प्राइस और प्रॉफिट का क्वेश्चन है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। Next question, in a company sixty percent of the employee are man, ठीक है। सो वही सेम करते हैं कि हंड्रेड एम्प्लॉय और हंड्रेड परसेंट वाला फ्रेम लेते हैं, तो इसमें सिक्सटी परसेंट में मेल है, मतलब सिक्सटी मेल मतलब फोर्टी फीमेल। पहला data, of those forty percent are drawing more than fifty thousand per year, मतलब जो साठ मेल है उसमें से चालीस परसेंट, तो साठ का चालीस परसेंट कितना होता है, चौबीस। चौबीस जो मेल है that draw more than fifty K, मतलब more than fifty thousand. If thirty six percent of the total employee of the company draw more than fifty thousand, what is the percentage of the women who draw less than fifty thousand per year? मतलब अब बोला गया है कि छत्तीस percent of the total employee, मतलब छत्तीस पीपुल, यहाँ पीपुल लिख देते हैं, जो कि मोर देन फिफ्टी थाउजेंड ड्रॉ करता है, फिफ्टीन के। तो बोला गया है कि परसेंटेज ऑफ पीपुल जो परसेंटेज ऑफ फीमेल जो कि लेस देन फिफ्टी के ड्रॉ करता है। बस ये डेटा को केवल आपको डेटा को सही से ऐड करना होगा। देखिए चौबीस मेल हमें पता चल गया जो पचास हज़ार से ज़्यादा कमाता है, और छत्तीस लोग पचास हज़ार से ज़्यादा कमाता है। इसका मतलब है इसमें से बारह फीमेल होगा तब तो ये छत्तीस हो पाएगा। तो बारह फीमेल पचास हज़ार से ज़्यादा कमाता है, तो टोटल फीमेल कितना है, टोटल फीमेल कितनी है, चालीस फीमेल है। तो चालीस में से बारह फीमेल है जो पचास हज़ार से ज़्यादा कमाती है, तो माइनस बारह कर देंगे, that is equal to sorry that is equal to twenty eight, मतलब ट्वेंटी एट फीमेल ऐसी है जो पचास हज़ार से कम कमाती है। तो हमें पूछा क्या है कि what is the percentage of women, so इसमें परसेंटेज पूछा है, तो परसेंटेज क्या निकाल लेंगे, twenty eight divided by total women that is forty into hundred. ये परसेंटेज का जनरल फार्मूला होता है। तो हन टेन टेन कट गया और ये सात बार में कट गया, मतलब यहाँ से सेवेंटी आ गया। तो हमारा आंसर क्या हो गया, सेवेंटी परसेंट, जो कि ऑप्शन नंबर ए है। तो सिंपल सा बस आपको जो डेटा है डेटा दिए, नीट एंड क्लीन डेटा लिखिए और सिंपल प्लस माइनस करके आपको आंसर निकल जाएगा, जैसे ऐसे हम लोगों ने निकाल लिया। अब next question, question is in a survey it was found that eighty percent of those surveyed own a car. So hundred के रेफरेंस में सब कुछ लेंगे। सो एटी परसेंट मतलब एट्टी लोगों के पास कार है, ठीक है। And while sixty percent those survey owned a mobile, तो सिक्सटी लोगों के पास मोबाइल है, ठीक है।
If 55% own car and mobile both, so N of car intersection mobile, पता है जब बोथ होता है तो इंटरसेक्शन यूज करते हैं, that is equal to 55। So बोला गया है कि what percentage of surveyed own a car mobile और अ बोथ, मतलब कितने के पास कार मोबाइल और दोनों है। तो ये जो हमारा डेटा होता है 80, 80 जो कार हम लोगों ने देखा, ये जो 80 कार है इसमें से कुछ लोगों के पास मोबाइल भी होगा। तो अगर हम लोग निकालना चाहे ओनली कार ओनली मोबाइल, दो चीज़ हम देखेंगे यहाँ पर कैसे निकालते हैं। तो जब ओनली कार निकालना चाहें तो उसके लिए क्या होता है कि टोटल कार कितने के पास है, 80 के पास, माइनस कॉमन पार्ट, कार और मोबाइल किसके पास है, 55। ये हमारा हो गया कितना, 25। सो 25 लोग वैसे हैं जिसके पास ओनली कार है। वैसे ओनली मोबाइल का, ओनली मोबाइल मतलब टोटल मोबाइल कितना है, 60 माइनस कॉमन पार्ट 55। सो ये 5 है, तो ये 5 क्या आ गया, ओनली मोबाइल। तो अब हमें पूछा है कि किसके पास या तो मोबाइल है या तो कार है या दोनों है। तो या तो कार है या तो मोबाइल है या दोनों है, मतलब ये तीनों को जोड़ देना अपने को, 25 5 30 और 30 और 55 85। सिंपल हमारा 85 आंसर हो गया। ये सिंपल सा क्वेश्चन था, सी है 85। ठीक है, ऐसा करेंगे तो आपको इजीली आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A city has a population of 3 lakh, out of which 1,80,000 are male. ठीक है, सो 3 लाख का पॉपुलेशन है, 1 2 3 4 5, ठीक है, इसमें 1,80,000 मेल है। ठीक है, तो बच गए 1,20,000 जो कि फीमेल है। 50% of the population is literate. Second information है 50% लिटरेट है, मतलब 1.5 लाख लिटरेट है। ठीक है, एल फॉर लिटरेट और 1.5 लाख और इनलिटरेट है, इलिटरेट है, I think N L लिख देते हैं इसके लिए। If 70% of the male are literate, the number of literate females are. अगर 70% ऑफ the male literate है तो मेल कितना है, मेल हमारा 1,80,000 है, 1,80,000 का 70% पहले निकाल लेंगे, तो 1,80,000 का 70%, 70 बाई 100, 0 0 0 0 कट गया, तो ये हमारा 3 0 और 8 8 सत्ते छप्पन, 5 कैरी और 12, मतलब 1,26,000 जो मेल है वो लिटरेट है। और हमें पता है कि 1.5 लाख लोग टोटल लिटरेट है, तो बाकी जो 24,000 बचा इसमें 1.5 लाख लिटरेट और एक, एक डेढ़ लाख में 1,26,000 तो मेल हो गए, तो 24,000 हमारा बच गया। तो 24,000 जो होगा ये फीमेल होगा जो कि लिटरेट होंगे। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, हमें पूछा क्या है, लिटरेट फीमेल, मतलब वही पूछा है, सो ऑप्शन सिंपल हो जाएगा ए 24,000। ठीक है, ये क्लियर हो गया होगा आपको। Next question, question is in a town 25% family own a phone and 15% own a car. तो हम लोग क्या करते हैं, एन ऑफ फ़ोन को ले लेते हैं P that is equal to 25%, ये परसेंट में ही ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। और एन के जगह पी भी कर सकते हैं, वो हम लोग नॉर्मल सेट थ्योरी का फॉर्मूला लगाएंगे। देन कार कितना है, N of C is equal to 15 and 65% family own nothing neither car और फोन, मतलब 65% फैमिली के पास ना तो फ़ोन है ना तो कार है। एक और इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, 2000 families own both phone and a car. Both का मतलब होता है intersection, N of P intersection C is equal to 2000। अब देखिए ये दोनों हमें परसेंटेज में दिया है, ये जो हम मैं एन लिख रहा हूँ ये कन्वेंशनल नहीं है, ये बस मैं क्वेश्चन सॉल्व कराने के पर्पज से लिख रहा हूँ कि आप वो फॉर्मूला डायरेक्टली पुट कर सकें। ये 1000 है तो मान के चलते हैं 1000 इज इक्वल 2000 है, इसको एक्स परसेंट मान लेते हैं, ठीक है। तो एक्स परसेंट के हिसाब से अब हम N of P union C निकाल लेंगे। डायरेक्टली फॉर्मूला है N of P, N of P हमारा 25 है प्लस एन ऑफ सी जो कि 15 है minus N of P intersection C that is X है। तो यहाँ से हमारा कितना आ गया, 40 माइनस एक्स, ये N of P union C आ गया। और अब हमें क्या पता है पी यूनियन सी होता क्या है कि total number of population, so ये भी परसेंटेज में आया है, total percentage of population which are having either phone और कार और बोथ, मतलब वैसा पॉपुलेशन जिसके पास कुछ ना कुछ है, या तो दोनों है या कुछ है। और हमें पता है कि 65% पॉपुलेशन के पास कुछ नहीं है, इसका मतलब है 65 के पास कुछ नहीं है, मतलब 100 माइनस 65 दैट इज 35 के पास कुछ ना कुछ है। तो यही तो परसेंटेज वो है जो हम लोगों ने निकाला, N of P union C वही है ना कि कितने परसेंट ऑफ पॉपुलेशन के पास कुछ है, कार है या फोन है या बोथ है। तो दिस इज इक्वल टू 35, ठीक है, परसेंट। सो यहाँ से एक्स हम लोग क्या निकल गया, एक्स यहाँ से 5% हमारा आ गया, एक्स का वैल्यू 5% आ गया। अब देखिए अब ये एक्स का वैल्यू 5% है और 5% ही हमारा 2000 है, तो 5% 2000 है तो 100% कितना हो जाएगा, 2000 divided by 5 into 100 that is ये 20 हो गया, दैट इज 40,000। मतलब टोटल पॉपुलेशन कितना हो गया उस सिटी का 40,000। सो जिससे मेरा ये जो लास्ट वाला थर्ड वाला स्टेटमेंट है ये सही पता चल रहा है, 40,000 family live in a town. अब नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला स्टेटमेंट देखते हैं, 10% family own both car and the house, तो यही वाला है बोथ कार एंड हाउस, तो 10% बोला है और एक्स का वैल्यू 5 आया, मतलब 5% है, मतलब पहला वाला स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो यहाँ से आप फिल्टर आउट भी कर सकते हैं कि पहला स्टेटमेंट गलत है तो ये ए ऑप्शन गलत हो गया, बी बी गलत हो गया, डी गलत हो गया, मतलब सी ही बच गया, तो सी डायरेक्टली आंसर हो जाएगा, आगे देखना भी नहीं है। और आगे अगर आप सॉल्व करना चाहते हो तो मैं वो भी करा देता हूँ। तो सेकंड क्या बोला है, 35% family own either a car और अ फोन, मतलब 35% फैमिली या तो कार ओन कर रहा है या फोन ओन कर रहा है, ठीक है। सो अब हम लोग निकाल लेंगे ओनली फोन ओनली कार, तो हमें पता है क्या फॉर्मूला होता है, ओनली फ़ोन का ओनली फ़ोन का फॉर्मूला क्या होता है और ओनली कार का, ठीक है। ओनली फ़ोन का होता है कि हमारा एन ऑफ पी कितना है, एन ऑफ पी देखिए 25% है, तो ये 25 लिखेंगे माइनस बोथ, बोथ, बोथ का परसेंटेज कितना था X, that is 5 minus 5, that is 20% of population having only phone. और कार में वैसे निकाल लेंगे, कार का 15 है, 15 माइनस 5 that is 10। सो ये क्या हो गया, 20% population only phone, 10% population only car and 5% population both, ठीक है। सो ये तीनों को जोड़ देंगे, ये हमारा 35 आ रहा, मतलब 35% पॉपुलेशन के बाद 35% पॉपुलेशन के पास तीनों चीज़ें। तो ये चीज़ हम लोगों ने एक ये तरीका से निकाला, ये मैंने समझाने के लिए बताया कि कुछ क्वेश्चन में यूज़ होता है। अगर ये तरीका नहीं है तो इससे पहले भी हम लोग डायरेक्टली निकाल चुके थे। यहाँ देखिए आप कि 35% ऑफ पॉपुलेशन के पास, क्योंकि 65 डायरेक्ट आपको दे चुका है, तो 100 में से 65 माइनस करेंगे तो आपका ये वाला सेकंड वाला स्टेटमेंट वही बोल रहा है, या तो इधर कार होगा या फ़ोन होगा, ठीक है। सो मैंने ये ओनली वाला इसलिए बताया कि कुछ क्वेश्चन में यूज़ हो जाता है, इस कारण से आप कैसे निकाल सकते हैं, for that purpose I just explained, ठीक है। ये क्लियर हो गया, हमारा आंसर 2 एंड 3 है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question is Amar, Akbar and Anthony are 3 friends being looked by the pattern Farah. Amar weigh 50% more than Akbar. So AM, Amar का वेट 50% मोर, मतलब 150/100 ऑफ अकबर है, ए के, ठीक है। एंड सेकंड स्टेटमेंट क्या है, तो इसको अगर हम सिंप्लीफाई करें तो ये 3/2 ऑफ ए के आ जाएगा, और, और सिंप्लीफाई करें तो Amar by A K is equal to 3/2, ठीक है। ये पहला इक्वेशन आ गया। Then क्या बोल रहा, Anthony weigh 25% less than Amar. So जो एंथोनी का वेट है 25% लेस देन अमर है, मतलब अमर के 75% के वेट के बराबर होगा, तो 75/100 ऑफ अमर ए एम, ये A N for Anthony, A M for Amar. So इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये 3/4 आ जाएगा, 3/4 ऑफ ए एम, और सिंप्लीफाई करेंगे तो Anthony divided by Amar is equal to 3/4। ये सेकंड इक्वेशन। एंड थर्ड देखते हैं क्या है, Farah weigh the 1/3 of the combined weight of all 3 boy. So F is equal to Amar plus Akbar plus A N for Anthony divided by 3, ठीक है। अब हमें बोला गया कि ऑल 4 वेट टुगेदर 232, ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन का ऐसे जरूरत नहीं है। Then देखते हैं the correct arrangement of the person in the ascending order क्या होगा। सो करेक्ट अरेंजमेंट के लिए हमें चारों में रिलेशन चाहिए। अब देखिए ये पहला इक्वेशन यहाँ देखते हैं, इसमें देखिए अमर के कॉरस्पॉन्डिंग 3 रेशियो है और अकबर के कॉरस्पॉन्डिंग 2 है, तो यहाँ से एक चीज़ पता चल गया, अमर is greater, मतलब अमर का वेट ज़्यादा है अकबर से, ये पहला रिलेशन।
यहाँ से क्या दिख रहा है, अमर के कॉरस्पॉन्डिंग 4 है, एंथोनी के कॉरस्पॉन्डिंग 3 है, तो यहाँ से अमर पता चल गया एंथोनी से ज़्यादा वेट का है। तो दो इक्वेशन से हमको पता चल गया अमर अकबर से भी ज़्यादा है, एंथोनी से ज़्यादा है। लेकिन अभी अकबर और एंथोनी में हमें रिलेशन नहीं पता चल रहा है, तो हम क्या करेंगे, ये, ये जो अमर का रिलेशन है, अमर का रिलेशन ये जो अकबर से है, ये जो इक्वेशन है इसको हम सेकंड वाले में पुट कर देंगे, ठीक है। ये जो पहले हम ये वाला सेकंड वाला लिखते हैं, ये क्या है, Anthony is equal to three by four Amar है, ठीक है। और ये ए एम का वैल्यू यहाँ से ले लेते हैं फर्स्ट वाले से, तो थ्री बाई फोर इंटू ये three by three by two A K जो है, थ्री बाई टू ए के, तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो गया हमारा nine by eight A K आ जाएगा जो एंथोनी है। तो अब Anthony divided by Akbar is equal to nine by eight, ठीक है, ये इक्वेशन आ गया। अब देखिए एंथोनी का वेट 9 के कॉरस्पॉन्डिंग है, अकबर का 8 है, इसका मतलब है एंथोनी का वेट ज़्यादा होगा अकबर का वेट से, ठीक है। ये तीन रिलेशन हमारा आ चुका है। अब केवल बच रहा हमारा फराह से रिलेशन। तो फराह से रिलेशन में क्या करेंगे, तीनों को अमर के कॉरस्पॉन्डिंग हम लोग डिवाइड कर देंगे। तो Farah is equal to A M को तो ऐसे ही रहने देंगे, प्लस ए के को कहाँ से कॉरस्पॉन्ड कर देंगे। अब देखिए यहाँ से अगर हम ए के को लिखना चाहें फर्स्ट वाले इक्वेशन से, मैं थोड़ा सा ये देख लेता हूँ, यहाँ देखिए ये वाला इक्वेशन से ए के को लिखना चाहें तो हम ए के को लिख सकते हैं ए एम के फॉर्म में कि two A M by three, two by three A M plus ये एंथोनी। अब एंथोनी को देखें कहाँ से लिख सकते हैं, एंथोनी को हम सिंपल लिख सकते हैं three by four A M plus three by four A M और डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है। अब ए एम केवल है, A M by three common ले लिए, अब हमारा बच क्या गया, ये वन आ जाएगा, one plus two by three plus three by four, ठीक है। अब इसका एलसीएम बस हमें कैलकुलेट करना है, ए एम बाई थ्री, इसका एलसीएम बारह हो गया, this is बारह प्लस एट प्लस तीन बार में जाएगा मतलब नौ, so that is equal to A M divided by thirty six is equal to बारह आठ बीस नौ उनतीस, मतलब into twenty nine, this is equal to F. तो एफ बाई ए एम क्या आ गया, ट्वेंटी नाइन बाई थर्टी सिक्स। अब यहाँ से क्या पता चल रहा, फराह के अकॉर्डिंग ट्वेंटी सिक्स है और अमर के अकॉर्डिंग थर्टी सिक्स है, तो यहाँ से पता चल गया जो अमर है वो बड़ा है एफ से। तो तीन इक्वेशन देखिए छोटा में आप देख रहे हो तो हमें क्या पता चल रहा है, यहाँ से गौर से देखिएगा कि जो अमर है वो अकबर से भी बड़ा है, यहाँ पर अमर जो है ये एंथोनी से बड़ा है और अमर जो है ये फराह से भी बड़ा, मतलब अमर सबसे बड़ा होगा। तो ऑप्शन में देखेंगे अमर सबसे बड़ा किस में है, अमर सबसे बड़ा ऑप्शन नंबर वन में है और फोर में है, मतलब वन और फोर में से कोई एक आंसर होगा। अब एन और अब अकबर और एंथोनी हम लोग देख लेते हैं, अकबर और एंथोनी में एंथोनी बड़ा है, अकबर छोटा है, तो एंथोनी अरेंजमेंट कौन सा किस में ज़्यादा है, देखिए लास्ट वाला में एंथोनी का वेट ज़्यादा है अकबर से और फर्स्ट वाला में अकबर का वेट ज़्यादा दिखाया गया है क्योंकि असेंडिंग ऑर्डर है, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। तो ये सिंपल एलिमिनेशन मेथड था, आपको इक्वेशन निकालना था, एलिमिनेट करके आंसर निकालना था। ये क्लियर हो गया, अब एक बार और देख लीजिएगा। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है out of the 3 annual examination each with the total 500 marks. So 3 examination है, सबका मार्क्स पाँच हन-, पाँच सौ है। The student secured the average marks of 45% and 55% in the first and the second annual examination. So average marks कितना है, 45% है। इसका मतलब है 500 का फो-, फर्स्ट में, सेकंड में 3 सेमेस्टर है तो फर्स्ट टू थ्री, थ्री लिख देते हैं। फर्स्ट में उसको मिला है 45% मार्क्स। सो 45% मार्क्स, 500 का 45 लगभग होता है 225, ठीक है। एंड सेकंड में 55 मिला है तो 55% मार्क्स, 500 का 55% होता है आपका 275, ठीक है। आगे का पूछ-, क्या पूछा है, to have the overall average of 60% how much marks does the student need to secure in the third annual examination. तो टोटल उसको अब 60% मार्क्स लाना है। तो टोटल मार्क्स कितना है, 500, 3 सेमेस्टर है, 3 एनुअल एग्जामिनेशन है, मतलब तीनों का टोटल कितना हो गया, 500 इंटू 3 1500। सो 1500 का 60% कितना होता है, इंटू सिक्सटी बाई हंड्रेड, ये जीरो जीरो कट गया तो पंद्रह छः नब्बे, मतलब 900 मार्क्स उसको लाना है, ठीक है। और फर्स्ट एंड सेकंड सेमेस्टर में वो ऑलरेडी कितना मार्क्स ला चुका है, ये क्या, ये दोनों को ऐड कर देंगे, ये 5 10 एक कैरी, 7 2 9 1 10 एक कैरी 5, मतलब फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर में ऑलरेडी ये 500 मार्क्स ला चुका है। तो कितना मार्क्स बचा हुआ है 900 लाने में, मतलब 400 मार्क्स और लाएगा तो ये 900 ला लेगा, मतलब 60% इसका मार्क्स आ जाएगा। तो वही पूछा है कि थर्ड एनुअल एग्जामिनेशन में कितना मार्क्स लाएगा, आंसर सिंपल हो जाएगा 400, ऑप्शन नंबर बी। ये क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a man purchase 2 clock A and B at the cost price of 650, तो A plus B is equal to 650, ठीक है। He sells A with the 20% profit and B with the 25% loss and get the same selling price for both the clock. मतलब ए को 20% प्रॉफिट पे बेच रहा और बी को 25% लॉस पे बेच रहा, तो दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है। तो ए को 20% प्रॉफिट बेचेगा तो टोटल प्राइस कितना हो जाएगा, ए इंटू 120/100, ये तो मैं बहुत बार बताया हूँ, 20% प्रॉफिट, ये बराबर है सेलिंग प्राइस ऑफ बी का जो कि 25% लॉस पे है, मतलब 75/100 इंटू बी। सो ये 100 100 यहाँ से कट गया, सो यहाँ से हमारा ए बाई बी क्या आ गया, 75/120। सो इस ये 5 से काट देंगे तो 15 बार में, ये 5 से काटेंगे तो 5 दूनी 10 और 5 चौके 20, मतलब रेशियो क्या आ गया 15/24 रेशियो आ गया हमारा ए और बी का, ठीक है। और हमारा टोटल प्राइस, टोटल कॉस्ट कितना है, 650 है यहाँ देखिए। तो हमें क्या निकालना है, ए और बी का परचेजिंग वाला निकालना है। तो ए और बी मिलके 650 है और ए और बी का शेयर कितना है, ए का शेयर 15 है, बी का शेयर 24 है। तो ए का पार्ट क्या हो जाएगा, आपको पता है रेशियो में क्या निकालते हैं, ए के कॉरस्पॉन्डिंग लिखते हैं 15 डिवाइडेड बाई इन दोनों का सम लिखते हैं 15 प्लस 24 that is 39 into total amount जो कि 650 है, 650, ठीक है। ये तेरह बार में तीन बार में कटेगा और ये पचास बार में जाएगा और ये तीन, ये पाँच बार में, मतलब ए का पार्ट दो सौ पचास आ गया। क्लियर है? अब ए का पार्ट दो सौ पचास आ गया तो सिंपल आप यहीं पुट कर सकते हैं, तो बी का पार्ट क्या आ जाएगा, छः सौ पचास माइनस दो सौ पचास, दैट इज़ चार सौ। तो छः दो सौ पचास और चार सौ हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है। देखिए ये क्लियर हो गया आपको, ये कैसे निकाले हम लोगों ने, इजी क्वेश्चन था। इस क्वेश्चन के साथ ही परसेंटेज का टॉपिक कंप्लीट होता है। इसमें देखा आपने कि हर तरह का मैंने परसेंटेज से जितना भी डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आ सकता है सबको प्रैक्टिस करा है। साथ ही में मैंने ट्रिक बताया है कैसे हंड्रेड को बेस मान के आप हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर सकते हैं। सो आज ये परसेंटेज सेवन नंबर कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट जो होगा इन सब में से किसी एक पे वीडियो आने वाला है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता भी सकते हैं कि कौन आपको सबसे पहले वीडियो चाहिए, तो उस हिसाब से मैं वीडियो बना दूंगा। एक आया था डेटा इंटरप्रिटेशन का जिसको मैंने ऐड कर लिया है। इसके अलावा भी अगर आप कमेंट करके बताएंगे तो मैं इस अपकमिंग CSAT वीडियो में ऐड करूंगा, और ये मैं दो या तीन दिन के अंदर पूरे जितने भी सेक्शन यहाँ लिखा हुआ है ये मैं अपलोड कर दूंगा वीडियो पे। ठीक है, यहाँ मैं वीडियो क्लोज करता हूँ और आप लोग वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और ऐसे ही वीडियो को प्रमोट करते रहिए, सो that मेरा भी इंस्पिरेशन बढ़ते रहे और मैं ज़्यादा से ज़्यादा डिलीवर कर सकूँ अपने तरफ से। All the best for your examination. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.